Hello everyone and welcome to your favourite channel of PhysicsWallah और मैं हूं Pragya. आज पढ़ाने वाली हूं आपको MOLECULAR BASIS OF INHERITANCE इस या फिर वंशागति के आणविक आधार, है ना। तो बच्चों, पिछली बार हम लोगों ने ये चीज़ देखी थी कि कैसे ग्रेगर मेंडल ने कुछ नियम दिए थे वंशागति के या फिर कुछ लॉज ऑफ इनहेरिटेंस दिए थे, है ना। तो आज हमें उनको इस बात को समझना है कि जिन जीनोटाइप फिनोटाइप की बात हम लोग कर रहे थे, जीन प्रारूप या फिर रूप प्रारूप की बात कर रहे थे, उनको हमें इस चीज़ को ढंग ढंग से अब समझना होगा कि क्या इसका कुछ उसके मॉलिक्यूल से या उसके आणविक संरचना से क्या इसका कोई ताल्लुक है, और अगर है तो हम आज वही पढ़ने वाले हैं। Okay, so once again I welcome you all to this amazing session on this amazing platform of PhysicsWallah. आपका स्पेशल बैच है उपहार बैच, है ना बच्चों। तो मेथड वही रहेगा, पहले पढ़ेंगे, समझेंगे, याद करेंगे और फिर ही लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से लेट मी स्टार्ट। ओके या तो हम लोगों ने अभी तक ये पढ़ा था कि जो मेंडल थे उन्होंने आपको इनहेरिटेंस या वंशागति के लिए तीन नियम दिए थे, है ना, याद आया? ओके। और उन तीन नियमों में उन्होंने एक बात कही थी कि कोई ऐसी संरचना है, कुछ ऐसा है जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाता है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाता है, और उनको उसके नेचर के बारे में नहीं इंफॉर्मेशन थी, इसके लिए उन्होंने उसको नाम दिया था फैक्टर या कारक, ठीक है। अच्छा, अब जब बात आई तो फिर दूसरे साइंटिस्ट जो थे वो इस बात पे विचार करने लगे कि ये कारक का क्या नेचर होता है, क्या ऐसा होता है ये, और इसमें लग गए सौ वर्ष। जी हाँ, इतने गहन अध्ययन के बाद ये पता चला कि ये जो अनुवांशिक पदार्थ है वो ज्यादातर जीवों में क्या होता है, डीएनए होता है, ठीक है। डीएनए, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, ये ज्यादातर जीवों में क्या है, अनुवांशिक पदार्थ है। अनुवांशिक पदार्थ वो पदार्थ है जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होता है, है ना। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक लक्षणों को ले जाने वाला, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक लक्षणों को ले जाने वाला जो पदार्थ है उसे हम कहते हैं क्या, जेनेटिक मटेरियल या फिर क्या कहते हैं बताइए? जेनेटिक मटेरियल या फिर अनुवांशिक पदार्थ, ठीक है। तो अनुवांशिक पदार्थ वो पदार्थ है जो इंफॉर्मेशन को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाता है और उसी के अनुरूप लक्षण दिखाई देते हैं संतति में। इतना आपको याद आया, हम पिछले क्लासेस में पढ़ चुके हैं, राइट। अब हमको इस बात पे फोकस करना है, तो जिसको हमने कहा अनुवांशिक पदार्थ है ना, वो है क्या? वो है क्या? वो एक तरीके का न्यूक्लिक एसिड है। कौन सा न्यूक्लिक एसिड है? डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड या फिर डीएनए, ठीक है बेटा, ओके। तो अब इस चीज को समझना है कि यार ये डीएनए क्या होता है, क्या यही एक न्यूक्लिक एसिड है या और भी न्यूक्लिक एसिड्स हैं? तो मैं याद करवाऊंगी। आपको याद होगा जब आपने कक्षा ग्यारह पढ़ा था, क्लास इलेवेंथ में आपने एक चैप्टर पढ़ा था बायोमोलिक्यूल्स। उसमें हमने पढ़े थे कि बहुत तरीके के बायोमोलिक्यूल्स होते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, लिपिड। तो उसमें एक तरीके का बायोमोलिक्यूल था न्यूक्लिक एसिड, याद है? और न्यूक्लिक एसिड दो तरीके के थे, कौन कौन से? डीएनए और आरएनए, है ना। तो अब हमें यहाँ पे ये समझ में आया कि अच्छा, तो जो भी जेनेटिक मटेरियल है वो एक तरीके का न्यूक्लिक एसिड है, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि न्यूक्लिक एसिड तो एक बायोमोलिक्यूल है, है ना, और जो ज्यादातर बायोमोलिक्यूल्स हैं वो किसी छोटे-छोटे मोनोमर से मिलके बने हुए हैं, या ये कह लीजिए कि वो पॉलीन्यूक्लियो, वो एक तरीके का चेन है, है ना, छोटे-छोटे उनकी यूनिट्स की, है ना, छोटे-छोटे यूनिट्स मिला के एक चेन बनी है। तो क्या ये जो हम डीएनए की बात कर रहे हैं ये भी क्या किसी मोनोमर की चेन है? क्या इसकी भी कोई एक यूनिट है, इसकी भी कोई इकाई है? बिल्कुल, इसकी इकाई है, उसकी इकाई को कहते हैं न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। न्यूक्लिक एसिड की इकाई को कहते हैं न्यूक्लियोटाइड। तो खूब सारे न्यूक्लियोटाइड जब आपस में जुड़ते हैं तो एक श्रृंखला या चेन बना लेते हैं जिसको हम लोग कहते हैं न्यूक्लिक एसिड या फिर पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन, ओके। हाँ, तो आप डीएनए की जब हम बात करेंगे तो डीएनए क्या है? डीएनए एक तरीके का पॉलीमर है। किसका पॉलीमर है? न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर है, ठीक है। अब इन ये क्या कंपोनेंट्स हैं, कैसे ये किसी भी आ, सेल के अंदर बनते हैं, इनका क्या इस्तेमाल है, ये सब भी तो जानना है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। हाँ, लेकिन इससे पहले मैं आपसे चाहती हूँ कि आप इसे नोट कर लें।
ओके, तो अभी तक ही हम लोग ये बात कर रहे थे कि न्यूक्लिक एसिड्स दो तरीके के हमने पढ़े थे क्लास इलेवेंथ में, एक था डीएनए और दूसरा था आरएनए, है ना। तो अब इनके बारे में थोड़ा और डिटेल से देखते हैं कि हमने जिसे कहा जैविक पदार्थ या जेनेटिक मटेरियल, वो है कौन सा एक्चुअली, है कौन सा, है ना। तो अब ये चीज़ जो देख रहे हैं हम, तो न्यूक्लिक एसिड या न्यूक्लिक अम्ल जो है वो दो तरीके के होते हैं। दो तरीके के न्यूक्लिक, न्यूक्लिक एसिड्स पाए जाते हैं इन वो लिविंग ऑर्गेनिज्म में, जितने भी जीवित जीव जंतु हैं सब में जो है न्यूक्लिक एसिड दो ही तरीके के पाए जाते हैं, एक होता है डीएनए, दूसरा होता है आरएनए। ठीक है, डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड और आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड। बात समझ में आई? डीएनए का एक ही मुख्य कार्य है और वो क्या है? अधिकतर जीवों में अनुवांशिक पदार्थ की तरह काम करना। ज्यादातर लिविंग ऑर्गेनिज्म में जेनेटिक मटेरियल क्या होता है? डीएनए होता है। क्लियर? ज्यादातर लिविंग ऑर्गेनिज्म में जैव अनुवांशिक पदार्थ क्या है? डीएनए है। याद हो गया? डीएनए का काम क्या है? वो इन जेनेटिक इंफॉर्मेशन को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाने का काम किसका है? डीएनए का है। ठीक है बेटा, ये बात एकदम दिमाग में बैठा लो। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जेनेटिक इंफॉर्मेशन को पहुंचाने का काम कौन करता है? डीएनए करता है। याद हुआ? ठीक है, अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं। तो आरएनए क्या काम करता है? सबसे इंपॉर्टेंट काम जो आरएनए का होता है वो मैसेंजर है। सबसे इंपॉर्टेंट काम है आरएनए का एक मैसेंजर मॉलिक्यूल की तरह एक्ट करना, जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन की मैसेजिंग करता है। वो क्या, कैसे कैसे मैसेजिंग करेगा ये जानने के लिए हम लोग अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे जाएंगे, लेकिन अभी के लिए आपको इतना पता होना चाहिए कि आरएनए का जो सबसे मुख्य काम होता है वो होता है वाहक या मैसेंजर का, वाहक या मैसेंजर। तो डीए तो आरएनए का मुख्य कार्य जो है वो तो वाहक का है। तो क्या इसके कोई अन्य कार्य भी हैं? जी हाँ, इसके तीन अन्य कार्य हैं जिस जो कि हैं अनुकूलक, संरचनात्मक और उत्प्रेरक। ठीक है, ये एक अनुकूलक मॉलिक्यूल की तरह भी काम करेगा, मतलब कि एडाप्टर की तरह भी काम करेगा, जिसे हम एडाप्टर भी कह सकते हैं इंग्लिश में, या फिर स्ट्रक्चर में हेल्प करेगा। तो संरचनात्मक इसका कार्य हो गया। और तीसरा इसका कार्य होगा एक कैटलिस्ट की तरह, मतलब उत्प्रेरक की तरह भी ये कार्य करेगा। ठीक है बच्चों, अब हम लोगों को इस चीज को पहले नोट डाउन आप करें, फिर आगे बढ़ते हैं।
तो आज की इस interesting very very interesting class में पहले ये जान लेते हैं कि हमें पढ़ना क्या क्या है, क्योंकि अगर आप इस बात को क्लियर आपके माइंड में होगा कि हम किस सीरीज से चल रहे हैं, किस किस पैटर्न को फॉलो करेंगे, एब्सोल्युटली एनसीईआरटी पैटर्न, पूरा का पूरा एनसीईआरटी से मैं आपको पढ़ा रही हूँ। और एक चीज़ आप याद रखिएगा कि ये जो फ्लो है ये इस बात पे निर्भर कर रहा है कि आप पहले संरचना को समझेंगे, फिर आप उसके कार्य को समझेंगे, तभी आप उसकी एप्लीकेशन को समझ पाएंगे, है ना बेटा? ठीक है, तो पहले हम लोग पढ़ेंगे डीएनए की संरचना या प्रतिकृति। प्रतिकृति इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद रखिएगा, अभी इस पे डिस्कशन करेंगे। मतलब कि डीएनए की क्या संरचना है या ये कह लो कि उसका स्ट्रक्चर क्या है। दूसरी बात हमने करी बात प्रतिकृति की। प्रतिकृति का मतलब होता है कि अपने ही जैसा बनाना, अपने ही जैसा कृति बनाना, ठीक है। तो डीएनए का प्रतिकृति का मतलब है जब डीएनए अपनी ही जैसी एक कॉपी बनाता है, डीएनए अपनी एक कॉपी बनाता है, तो उसको कहते हैं क्या? डीएनए की प्रतिकृति या फिर डीएनए का रेप्लिकेशन। ओके, ठीक है। दूसरी बात है, हम लोग इसके बाद पढ़ेंगे अनुलेखन। अनुलेखन का मतलब होता है डीएनए से आरएनए बनना। डीएनए से आरएनए बनने की जो प्रक्रिया है उसको कहते हैं अनुलेखन और इसको इंग्लिश में कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। और अब आप ये सोच रहे होंगे कि यार अभी तो कह रहे थे कि ज्यादातर जीवों में जो है वो जेनेटिक मटेरियल डीएनए होता है, अब आरएनए क्यों बनाने लगे? यस, समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इंटरेस्टिंग है, अभी समझते हैं, ठीक है। तीसरी बात है अनुवांशिक कोड हम पढ़ेंगे। अनुवांशिक कोड क्या होते हैं, इसी को हम लोग जेनेटिक कोड भी लिख लेते हैं। जेनेटिक कोड ये क्या होता है, ये बताता है कि जो प्रोटीन में जो एमिनो एसिड हैं वो किस तरीके से उनका क्रम निर्धारण हुआ है, उनका किस क्रम में वो लगाए गए हैं, ये हमें जेनेटिक कोड बताता है, ठीक। उसके बाद हम ये पढ़ेंगे कि प्रोटीन संश्लेषण या फिर प्रोटीन सिंथेसिस कैसे होती है, और इसमें जो प्रक्रिया है उसको कहते हैं स्थानांतरण या ट्रांसलेशन। ओके स्टूडेंट्स, तो ये तीन इंपॉर्टेंट टर्म्स आई हैं जो मैंने मार्क करे हुए हैं, बट स्टिल मैं फिर से एक बार आपको इस पे ध्यान दिलाती हूँ। रेप्लिकेशन, दूसरा आया है हमारे पास ट्रांसक्रिप्शन, और तीसरा हमारे पास इंपॉर्टेंट वर्ड आया है ट्रांसलेशन। बेटा आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इन तीनों को समझाना चाहती हूँ, ठीक है। लेकिन इसके आ, इसके अलावा जो दो टॉपिक्स हैं उन पे भी ज़रा नज़र डाल लीजिए। एक है मानव जीनोम परियोजना और दूसरा है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। देखो बेटा, जब हमें कोई भी इंफॉर्मेशन मिलती है या कोई भी जानकारी हमें प्राप्त होती है या हम कोई भी रिसर्च करते हैं, कोई भी अनुसंधान करने के पश्चात जो भी हमें जानकारी प्राप्त होती है उसको हम मानव के के वेलफेयर के लिए या मानव की भलाई के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो जितनी भी हमें इंफॉर्मेशन प्राप्त हुई है मॉलिक्यूलर Biology की स्टडी से, उसको हमने शुरुआती तौर में दो चीज़ों में इस्तेमाल किया। एक यह था कि मानव जीनोम की परियोजना बनाई, एक प्रोजेक्ट बनाया जिसमें मानव का जीनोम, ह्यूमन का जीनोम की कंप्लीट स्टडी करी गई। जी हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं पढ़ाऊंगी आपको। और दूसरा एक प्रोजेक्ट था जिसमें डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको जान के बहुत आश्चर्य होगा कि हम लोग इसको डे टू डे लाइफ में इतनी ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं इसकी, इतना यूसेज है, मज़ा आने वाला है। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक्स हैं, एक बार आप इसे एक नज़र से देख लीजिए, इसमें कुछ लिखना नहीं है, बस एक बार देखना है कि फ्लो क्या रहने वाला है। ठीक है बेटा, चलो तो नेक्स्ट स्लाइड पे हमने ये बात कर रहे हैं कि भाई जो तीन टर्म पढ़ी थी उनका क्या इस्तेमाल है, वो क्यों इतनी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। देखो बेटा, एक चीज़ समझो, हमारे पास कोई भी जो इंफॉर्मेशन आई है या हम कहते हैं जैसे पीढ़ी से पीढ़ी तक, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक डीएनए के थ्रू इंफॉर्मेशन पास हो रही है। ठीक है, अब वो इंफॉर्मेशन जो बॉडी में आ गई संतति के या संतति की सेल में, एक सेल में आ गई, उस इंफॉर्मेशन का कैसे इस्तेमाल उसके शरीर करता है ये बता रहा है ये चार्ट, जिसे कहते हैं आनुवांशिक सूचनाओं का बहाव, या फिर कहते हैं इसी को central dogma of molecular biology, कि कैसे मॉलिक्यूलर Biology में चीजें काम करती हैं, कैसे एक मॉलिक्यूल दूसरा मॉलिक्यूल बनाता है। अब बेटा पहले आपको मैं मॉलिक्यूलर लेवल पे बात को समझने के लिए कहूंगी, क्यों? क्योंकि आपने बायोमोलिक्यूल्स पढ़े हुए हैं। तो देखो, एक बायोमोलिक्यूल है डीएनए, है ना, उससे दूसरा बायोमोलिक्यूल बन रहा है आरएनए, और आरएनए से एक तीसरा बायोमोलिक्यूल बन रहा है दैट इज प्रोटीन। तो अगर आप एक दूसरे तरीके से देखें तो ये दोनों तो न्यूक्लिक एसिड्स ही हैं, राइट? तो एक न्यूक्लिक एसिड से दूसरा न्यूक्लिक एसिड कैसे बनता है, है ना, और फिर दूसरे न्यूक्लिक एसिड से एक दूसरा बायोमोलिक्यूल कैसे बनता है, ये बता रहा है ये पूरी जो स्टेप्स हैं इसकी। ठीक, दूसरा बायोमोलिक्यूल कैसे बन रहा है, तो ये जो है मॉलिक्यूलर Biology, एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल को बनना, सेंट्रल डॉगमा कहने का मतलब यह है कि पूरी की पूरी मॉलिक्यूलर Biology इस एक सेंटेंस में समराइज करी गई है। जी हाँ, अगर पूरी मॉलिक्यूलर Biology का सारांश लिखा जाए तो यही एक सेंटेंस बनेगा कि कैसे डीएनए से आरएनए बनता है और आरएनए से बनती है प्रोटीन। ठीक है, अच्छा बेटा, अब प्रोटीन से क्या बनेगा बताइए? हमारा पूरा शरीर प्रोटीन से बना है, है ना? प्रोटीन स्ट्रक्चरल यूनिट, स्ट्रक्चर बनाती है ना बॉडी का। तो जितनी भी हमारी बॉडी की संरचना है पूरी की पूरी प्रोटीन से बनी है। तो अगर कोई भी मान लीजिए एक लक्षण है, जैसे मान लीजिए लक्षण है कर्ली बाल सपोज, हम्म, तो उसकी इंफॉर्मेशन तो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आ गई डीएनए के थ्रू, है ना। लेकिन बाल कैसे बनेगा? बाल तब बनेगा जब वो इंफॉर्मेशन डीएनए आरएनए में पास करेगा और आरएनए उस इंफॉर्मेशन से वो प्रोटीन बनाएगी जिससे बाल कर्ली होंगे। समझ में आया बेटा? बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि जब कोई भी कैरेक्टर एक्सप्रेस होना होता है, लक्षण एक्सप्रेस होना होता है, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है कि एक लक्षण दूस-, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के बीच, अ, तक जो जाता है उसके लिए डीएनए हमें बहुत जरूरी है। लेकिन अगर डीएनए आरएनए में बदल के और आरएनए प्रोटीन में बदल के वो संरचना नहीं बनाएगी तब तक वो लक्षण प्रकट नहीं होगा। ठीक है बेटा, इस चीज को फिर से समझिए कि माता के बाल थे कर्ली, जो संतान के बाल थे उसके भी कर्ली बाल आने थे, लेकिन आने के लिए क्या था कि डीएनए ने इंफॉर्मेशन दी आरएनए को कि कर्ली बाल वाली प्रोटीन बनाओ, तो आरएनए ने क्या करा कि कर्ली बाल वाली प्रोटीन बनाए, तो जो संतान थी उसके पास कर्ली बाल आ गए। ठीक है बेटा, तो इसीलिए ये central dogma of molecular Biology बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बात और बेटा, ये पूरा चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और साथ में अगर आपको Biology को अच्छे से समझना है ना, ये कह लीजिए कि ये Biology में मास्टर बनना है ना, तो आपको उसकी MOLECULAR BASIS को समझना होगा कि चीज़ें मॉलिक्यूल के लेवल पे कैसे काम करती हैं। जब तक आप एकदम बेसिस से चीज़ों को नहीं समझेंगे ना, तो आपको अपना फाउंडेशन बनाने में दिक्कत आएगी, right? So I think it's clear now कि कैसे ये कितना इंपॉर्टेंट है, ये पूरा सेंट्रल डॉगमा, क्यों ये जो बहाव है अनुवांशिक सूचनाओं का ये कितना इंपॉर्टेंट है, है ना बेटा? ठीक है, चलिए तो अभी अच्छा, तो अब तो हमने बात कर ली कि किस तरीके से एक बायोमोलिक्यूल दूसरा बायोमोलिक्यूल बना रहा है। अब उस प्रोसेस को समझते हैं कि उसको कह-, कहते क्या है। डीएनए से डीएनए का बनना, डीएनए से ही नया डीएनए बनना, ये कहलाता है क्या? प्रति कृति, ठीक है, प्रतिकृति, अपनी जैसी कॉपी बना रहा है, डीएनए अपनी कॉपी बना रहा है, तो कॉपी कृति, प्रतिकृति, अपनी कृति, राइट। इस तरह से आप इसे याद करिए। तो इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? रेप्लिकेशन, अपने जैसी कॉपी बनाना, रेप्लिका क्रिएट करना। ओके बेटा, उसके बाद डीएनए क्या बनाएगा? आरएनए बनाएगा। तो डीएनए से आरएनए बनने का जो प्रोसेस है उसको क्या बोलते हैं? अनुलेखन। डीएनए से आरएनए बनने का जो प्रोसेस है उसको कहते हैं अनुलेखन या ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। और आरएनए से प्रोटीन बनना ये कहलाता है रूपांतरण या फिर ट्रांसलेशन। आरएनए से प्रोटीन बनना कहलाता है रूपांतरण या ट्रांसलेशन, ठीक है बेटा। तो अब आप इसको नोट करेंगे, लेकिन एक चीज पहले समझना है आपको, एक और चीज मैं समझाती हूँ। अभी मैंने कहा कि ज्यादातर जीवों में डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, है ना, ज्यादातर में, लेकिन सब में नहीं। क्यों? क्योंकि कुछ ऐसे वायरसेस हैं जैसे एचआईवी हो गया, टोबैको मोज़ेक वायरस हो गया, इन्फ्लुएंजा वायरस हो गया, जिनमें जेनेटिक मटेरियल डीएनए नहीं आरएनए है। अब वो कैसे इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करेंगे, इसको समझने के लिए हमने एक दूसरा चार्ट भी बनाया है, आप इसे समझो। रेट्रोवायरस, जिनका एग्जाम्पल मैं अभी बोल रही थी, एचआईवी या फिर टोबैको मोज़ेक वायरस, है ना, तो ये रेट्रोवायरस है, ये आरएनए वायरस है। ये कैसे अपना जेनेटिक मटेरियल बनाते हैं, कैसे ये प्रोटीन बनाते हैं? ये आरएनए से पहले बनाएँगे डीएनए, समझ रहे हैं ना, इनके पास आरएनए है, फिर ये आरएनए से डीएनए बनाएँगे और डीएनए बनाएगा एमआरएनए और एमआरएनए से बनेगा प्रोटीन, समझ गए। तो जो आरएनए से डीएनए बनने की प्रक्रिया है उसको कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, इसको कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। ये क्या है? रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन है आरएनए से डीएनए का बनना। आरएनए अगर डीएनए बना रहा है तो वो कहलाएगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। ये सिर्फ कुछ वायरसेस में होता है, आरएनए वायरसेस में होता है। क्यों होता है? क्योंकि उनके पास अपना डीएनए नहीं है, उनके पास सिर्फ आरएनए जेनेटिक मटेरियल है। तो जब उन्हें प्रोटीन बनानी है तो पहले वो अपने आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करेंगे, फिर वो डीएनए नया आरएनए बनाएगा, एमआरएनए, मैसेंजर आरएनए, और उससे बनेगी प्रोटीन। क्लियर?
तो अंतर है हम सब लोगों में, ज्यादातर जीवों में जिनमें डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, वहां पे डायरेक्टली डीएनए से आरएनए बन जाता है, आरएनए से प्रोटीन बन जाती है। और ये जो आरएनए बनता है, ये मैं इसको कहते हैं मैसेंजर आरएनए या फिर एमआरएनए, है ना, जो बेसिकली इंफॉर्मेशन को वो कैरी करता है। अभी मैंने पिछले स्लाइड्स में आपको ये क्वेश्चन पूछा था कि क्यों जो है आरएनए का मुख्य काम मैसेंजर का होता है। अब यहीं पे आपको इसका आंसर मिल गया, क्योंकि जो डीएनए से आरएनए बनता है वो एमआरएनए होता है, बेसिकली मैसेंजर आरएनए होता है, जो प्रोटीन में कन्वर्ट होगा, जो प्रोटीन को, जिससे प्रोटीन बनेगी, ठीक है, राइट। अब एक चीज आपको देखना है, तो जब डी आरएनए डीएनए में कन्वर्ट हो और तब एमआरएनए बनाए और वो एमआरएनए प्रोटीन बनाए, तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। और जो एंजाइम यूज होता है उसको कहते हैं reverse transcriptase. Okay, reverse transcriptase. ये एंजाइम सिर्फ आरएनए वायरसेस, रेट्रोवायरस में पाया जाएगा, इतना याद रखना है, ठीक है। तो बेटा अब इस चीज में, इस पॉइंट को आप मैं एक बार फिर से समझा देती हूँ कि जितनी भी मॉलिक्यूल्स हमारे शरीर में बन रहे हैं या किसी भी जीव के शरीर में बन रहे हैं, वो बन पा रहे हैं जब डीएनए आरएनए को आ, वो देता है, इंस्ट्रक्शन देता है एक स्पेशल प्रोटीन बनाने के लिए, और वो प्रोटीन हम जिन लक्षणों को हमारे शरीर में दिखने हैं वो उस प्रोटीन की मदद से हमारी बॉडी में वो संरचना या स्ट्रक्चर आ जाता है, ठीक है बेटा। तो, तो जो डीएनए से आरएनए बनने का जो प्रोसेस है उसको कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन, और आरएनए से प्रोटीन बनने का प्रोसेस है उसको कहते हैं ट्रांसलेशन। क्लियर? लेकिन कुछ ऐसे वायरसेस हैं जिन्हें हम आरएनए वायरस या रेट्रोवायरस कहते हैं, जिनका जेनेटिक मटेरियल आरएनए है, डीएनए नहीं है। तो ऐसे वायरसेस में क्या होता है कि उनके पास आरएनए है लेकिन उन्हें प्रोटीन बनाना है, तो पहले वो अपने आरएनए से बनाते हैं डीएनए, जिसमें यूज करते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम। प्रोसेस को नाम दे नाम दिया गया है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, और उसके बाद वो डीएनए बनाएगा एमआरएनए, और उस एमआरएनए से बनेगी प्रोटीन, ठीक है। तो ये एक स्पेशल प्रोसेस है, इसको कहा जाता है रिवर्स डॉगमा, ठीक। तो अब आप इसे प्लीज नोट करें, फिर हम लोग आगे चलते हैं, ठीक है। तो अब पहले आरएनए को देख लेते हैं। इसलिए आरएनए को देख लेते हैं क्योंकि हम लोगों ने पहले उसके बारे में थोड़ी-थोड़ी बात करी हुई है, और एक और कारण है, मैं अभी बताती हूँ, ठीक है। आरएनए पाया कहाँ जाएगा? कोशिका द्रव्य में, है ना, साइटोप्लाज्म में पाया जाएगा, केंद्रक में, न्यूक्लियस में पाया जाएगा और राइबोसोम में। तो अगर हम एक ऐसी सेल बना दें तो इसका जो कोशिका द्रव्य है उसमें पाया गया आरएनए, है ना। उसका जो न्यूक्लियस है यहाँ भी पाया गया आरएनए, और इसके साथ ही जो यहाँ पे राइबोसोम्स पड़े हुए हैं, जगह जगह राइबोसोम्स पड़े हुए हैं, इनमें भी पाया गया क्या, आरएनए। तो आरएनए किसी भी सेल में तीन जगह पाया जा सकता है, उसके न्यूक्लियस में, उसके साइटोप्लाज्म में और उसके राइबोसोम्स में, राइट। अब ये बना किससे होता है, देखो नाम ही बता रहा है राइबोन्यूक्लिक एसिड, तो कहीं ना कहीं राइबोस कोई वर्ड होगा, है, ठीक है। चलो, तो ये राइबोन्यूक्लिक एसिड इसका फुल फॉर्म है। ये पहला जेनेटिक मटेरियल था और अभी भी वायरसेस में पाया जाता है। बेटा अब आप समझे कि पहले हम आरएनए क्यों पढ़ रहे हैं, इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जब धरती पे जीवन का, जीवन की शुरुआत हुई थी तो जेनेटिक मटेरियल जो था वो था आरएनए, है ना। लेकिन ऐसे ऐसे, अ, धरती पे जब, धरती पे जब जीवन आया उस समय का ऐसा टेम्परेचर था, ऐसा क्लाइमेट था ना कि हमें कोई ऐसा मॉलिक्यूल चाहिए था जो बहुत स्टेबल हो, ताकि वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक लक्षणों को कायदे से ले जा सके, बीच में ही वो खराब ना हो जाए। क्योंकि जो, अ, एनवायरमेंटल कंडीशंस थी, कहीं वॉल्केनो फट रहा है, कहीं कुछ एस्टेरॉइड्स गिर रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, तो धरती की बहुत ही स्थिति जो थी ना वो एक तरीके से बहुत डायनेमिक थी, वहाँ कुछ भी स्थिर नहीं था। तो हमें ऐसा मॉलिक्यूल चाहिए था जो स्थिर हो, और इसीलिए डीएनए से आरएनए बना। डीएनए कम, डीएनए आरएनए के कंपैरिजन में ज़्यादा स्थिर है, क्यों, अभी देखते हैं, ठीक है बेटा। तो इस चीज़ को समझना है कि जो पहला जेनेटिक मटेरियल था, जो जितने भी पहले जीव आए पृथ्वी पे उनका जेनेटिक मटेरियल सिर्फ एक ही था, दैट वाज आरएनए, ठीक है। लेकिन क्योंकि वो अनस्टेबल था, अस्थिर था, इसके लिए उसकी जगह डीएनए का विकास हुआ। अब डीएनए का विकास कैसे हुआ और क्यों वो ज़्यादा स्थिर है, ये हम नेक्स्ट स्लाइड्स पे देखेंगे। लेकिन फिलहाल आप ये देखो कि जो आरएनए है वो जेनेटिक मटेरियल है, पहला जेनेटिक मटेरियल, पहला जेनेटिक मटेरियल। साथ में एक बात आप और ध्यान दो, ये अभी तक भी कुछ वायरसेस में प्राप्त होता है, जिसको हमने रेट्रोवायरस अभी बोला है, है ना, या फिर आरएनए वायरस, ठीक है। और ये राइबोसोम्स के जो तीन टाइप हैं, इनके भी बारे में थोड़ी-थोड़ी बात कर लेते हैं। तीन तरीके के राइबोसोम हम पढ़ेंगे, आर राइबोसोम, R R N A, sorry sorry R N A हम तीन तरीके के पढ़ने वाले हैं, R R N A, T R N A और एम आर एन ए, है ना। तो जो आर आर एन ए है ये जो है राइबोसोमल आर एन ए कहलाता है। जो आर आर एन ए है ये कैसा है? ये राइबोसोमल आरएनए है। जो आर आरएनए है ये राइबोसोमल आरएनए है। इसकी सबसे अधिक 90% तक जो आरएनए है वो किस फॉर्म में प्रस्तुत प्रेजेंट है? वो आर आरएनए के फॉर्म में प्रेजेंट है। और ये क्या करता है? राइबोसोम का निर्माण करता है। ओके, फिर हमने बात करी टीआरएनए की, जिसे हम कहते हैं ट्रांसफर आरएनए। टीआरएनए और ट्रांसफर आरएनए ये प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है, ये प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। हाँ, तो जो आर आर एन ए है, सॉरी जो टी आर एन ए है, जो ट्रांसफर आरएनए है, इसका काम कहाँ पे होता है? प्रोटीन सिंथेसिस में इसका काम होता है, प्रोटीन संश्लेषण में इसका काम होता है। उसके बाद एम आर एन ए जो है ये संदेशवाहक का कार्य करता है, ये संदेशवाहक का कार्य करता है, है ना। और ये कितना होता है? 3 से 5% होता है खाली। और ये क्या करता है? प्रोटीन सिंथेसिस का अनुलेखीकरण करता है। ठीक, तो ये भी प्रोटीन सिंथेसिस में वर्क कर रहे हैं दोनों। ठीक, इसको हम क्लियरली लिख देते हैं 3 से 5%। ठीक है, तो अभी इनके बाद इनका जो भी रोल है हम लोग आगे बहुत डिटेल से देखने वाले हैं, बट पहले आप ये समझो कि तीन तरीके के आरएनए हैं, R RNA, ribosomal RNA, T RNA, transfer RNA, M RNA, messenger RNA. जो टी आर है, आर वर्ड है राइबोसोम के लिए, तो ये कहाँ पाया जाएगा? राइबोसोमल में, है ना, राइबोसोमल, राइबोसोमल इसीलिए से कहते हैं। और साथ में इसमें क्या होता है, ये हेल्प करेगा किसमें? राइबोसोम के निर्माण में। ठीक, जो ट्रांसफर आरएनए है ये प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करेगा, और जो मैसेंजर आरएनए है वो भी प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करेगा। ओके, तो बेटा आ, हाँ, आरएनए से डीएनए का विकास हुआ है, और यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा कॉमन सेंस बता रही हूँ, राइट, जो आपको इसमें यूज करना है पूरे चैप्टर को समझने के लिए। इसका नाम है राइबो न्यूक्लिक एसिड और इसका नाम है डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड।
ठीक, अब इस चीज को समझना है कि इसमें क्या स्पेशल है। इसमें ये स्पेशल है कि यहाँ वर्ड लगा है राइबो और यहाँ पे लिखा है डीऑक्सीराइबो, है ना। तो इसका मतलब है कि राइबो में से अगर हमने ऑक्सीजन निकाल दिया तब ये क्या हो गया, डीऑक्सीराइबो। तो इसके नाम में ही इसका रहस्य छुपा हुआ है कि दोनों के स्ट्रक्चर में क्या अंतर होगा, एक ऑक्सीजन का अंतर होगा, ठीक है, एक ऑक्सीजन का अंतर होगा दोनों के स्ट्रक्चर में, पहली बात, सिर्फ अगर उनके हम, आ, फॉर्मूले की बात करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं कैसे ये सब चेंज हो रहा है, बट बेटा तब तक आप इसे नोट करें। ठीक है, तो अब डीएनए की बात होने लगी है और इसको समझते हैं। हम डीएनए की संरचना करने जा रहे हैं, है ना, डीएनए की संरचना करने जा रहे हैं। और अभी जितने भी प्रश्न आपके मन में है ना, डीएनए आरएनए के स्ट्रक्चर से लेके और उनके क्या नाम है, मतलब कि कैसे एवोल्यूशन हुआ होगा, क्यों एवोल्यूशन हुआ होगा, स्थिरता की क्या कहानियां हैं, ये सब अभी देखने वाले हैं। It's going to be very very interesting, I promise you. तो इसके लिए आप पहले एक चीज समझो, मैंने अभी लास्ट स्लाइड पे आपको क्या बताया था कि राइबोसो, वो राइबोन्यूक्लिक एसिड और डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड में अंतर क्या है, डीऑक्सी वर्ड का। तो डीऑक्सी का मतलब कोई ऑक्सीजन हट रहा होगा, ठीक है। तो पहले राइबोस, हाँ, स्ट्रक्चर बना के देखेंगे। बेटा पहले एक चीज को समझना है कि जो न्यूक्लिक एसिड है वो किसका बहुलक है, न्यूक्लियोटाइड का। तो इसका मतलब है कि अगर हमको न्यूक्लिक एसिड की पूरी पढ़ाई करनी है तो हमको एक एक न्यूक्लियोटाइड की पढ़ाई करनी होगी, है ना, ठीक है। तो एक एक न्यूक्लियोटाइड में अगर हम देखें तो हर न्यूक्लियोटाइड में तीन तरीके के अणु होते हैं, ठीक। कौन से? पहला होता है शुगर या शर्करा, ठीक। तो अगर शुगर की बात करें तो जो डीएनए है उसमें होती है डीऑक्सीराइबोज शुगर, और जो आरएनए है उसमें होती है राइबोज शुगर। तो दोनों में अंतर उनके शुगर लेवल पे आपको दिखा कि दोनों, अ, न्यूक्लिक एसिड्स में अलग-अलग शुगर इस्तेमाल होती है, ठीक है। अगर वो डीऑक्सीराइबोज शुगर यूज कर रहा है तो क्या बना देगा, डीएनए बना देगा, और राइबोज शुगर यूज कर रहा है तो आरएनए बना देगा, ठीक है। अब बेटा स्ट्रक्चर में देखते हैं, यहां देखिए आप स्ट्रक्चर में एक चीज देखिए, ये इसका आपने यहाँ पे फॉर्मूला देखा था राइबोज का C five H ten O five, है ना, C five H ten O five लिख लेते हैं, C five H ten O five. अब पहले इसको वेरीफाई करिए, देखिए पहले हम देखेंगे कि क्या पांच कार्बन है, देखते हैं एक, दो, तीन, चार और पांच, मिल गए पांच कार्बन। ठीक, अब हम बात करते हैं क्या दस हाइड्रोजन है, देखते हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, दो, नौ, एक, दस, ये भी दिख गए आपको। दिखे दस, पांच कार्बन और दस हाइड्रोजन दिखे स्ट्रक्चर में राइबोज के, राइबोज शुगर के स्ट्रक्चर में? यस। अब हमें देखना है कि पांच ऑक्सीजन भी हैं, देखते हैं। एक, दो, तीन, चार और पांच। तो मिल गया स्ट्रक्चर। आपको समझ में आया कि कैसे एक शुगर, राइबोज शुगर का स्ट्रक्चर होता है, कैसे उसमें जो है, अ, पांच कार्बन है, दस हाइड्रोजन है और पांच ऑक्सीजन है, और कैसे वो अपना अरेंजमेंट करके उन्होंने ये स्ट्रक्चर बनाए हैं। समझ में आया? अब नेक्स्ट क्वेश्चन, हमने अभी कहा था कि डीएनए से आरएनए बना है। Sorry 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 sorry, RNA evolution के दौरान, विकास के दौरान, जब पृथ्वी का विकास हो रहा था, जीवों का विकास हो रहा था, तो आरएनए से डीएनए बना है। तो कैसे बना है, उसके स्ट्रक्चर में ही आंसर छुपा हुआ है। देखो, इसका जो फॉर्मूला आएगा वो आएगा C five H ten O four, O four, right. तो अब हम जो इसका स्ट्रक्चर ये देख रहे हैं, मैंने थोड़ा छोटा सा लिख दिया है, बट यहाँ बिल्कुल साफ स्ट्रक्चर लिखा हुआ है, आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है बेटा। तो अब देखो, ऑक्सीजन काउंट करो, वन टू थ्री फोर, सिर्फ चार ऑक्सीजन है। क्यों चार ऑक्सीजन है? क्यों? क्योंकि जो सेकेंड कार्बन है उससे एक ऑक्सीजन निकल गया है। देखो बेटा, सेकेंड कार्बन से एक ऑक्सीजन निकल गया है, ठीक। तो अगर पहला कैसे स्ट्रक्चरल क्या चेंज आया होगा जब आरएनए से डीएनए बना होगा, कि आरएनए ने अपना एक ऑक्सीजन लूज कर दिया होगा, है ना। और आप केमिस्ट्री में पढ़ते ही हैं कि ऑक्सीजन एक रिएक्टिव एलिमेंट है, हाईली रिएक्टिव एलिमेंट है। तो जब उसको स्टेबल बनना था, आरएनए को खुद को स्टेबल बनाना था, उसने उसने क्या करा, उसने अपने सेकेंड कार्बन से ऑक्सीजन को लूज कर दिया, ठीक है। वो क्या हो गया, वो राइबोज शुगर की जगह अब डीऑक्सीराइबोज शुगर का इस्तेमाल करने लगा। पहली बात क्लियर। तो इस तरीके से आई स्टेबिलिटी, राइबोज से डीऑक्सीराइबोज बना, डीऑक्सीराइबोज ज्यादा स्टेबल था। क्यों ज्यादा स्टेबल था? क्योंकि उसने अपना एक ऑक्सीजन रिलीज कर दिया था। रिलीज क्यों कर दिया था? ताकि वो ज्यादा स्टेबल हो सके, और ऑक्सीजन एक रिएक्टिव एलिमेंट था, तो उसने सोचा कि यार इसको छोड़ो, तब मैं स्टेबल हो पाऊंगा। तो जैसे वो स्टेबल होने चला तो वो आरएनए से क्या बन गया, डीएनए बन गया। क्यों? राइबोज शुगर किसमें कन्वर्ट हो चुकी थी, डीऑक्सीराइबोज में। ओके, पहला पॉइंट की स्थिरता कैसे आती है, राइट।
अच्छा, दूसरी बात हमने देखी कि जितने भी न्यूक्लियोटाइड होते हैं सब में होता है क्या? फॉस्फोरिक एसिड। फॉस्फोरिक एसिड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है किसी भी न्यूक्लियोटाइड का। क्यों? क्योंकि उसी की वजह से उसको एसिडिक नेचर मिलता है। Phosphoric एसिड acidic nature provide करता है किसको? न्यूक्लिक एसिड को, राइट। अब तीसरी चीज हमने जो देखी वो थी nitrogenous base. Nitrogenous base is also an important component, ये भी एक मुख्य घटक है। कैसे है और क्यों है ये भी देखेंगे, लेकिन पहले आप एक चीज को समझो कि दो तरीके के नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं जिन्हें हम कहते हैं, एक को कहते हैं प्यूरिन और दूसरे को कहते हैं पायरिमिडीन्स। ठीक है, प्यूरिन जो है वो तीन दो तरीके की होती हैं, एडेनिन और ग्वानिन। एडेनिन और ग्वानिन। प्यूरिन दो तरीके की होती हैं, एडेनिन और ग्वानिन। और जो पायरिमिडीन नाइट्रोजनस बेसेस हैं वो तीन तरीके के होते हैं, साइटोसिन, थाइमिन और यूरासिल। साइटोसिन, थाइमिन और यूरासिल। तो बेटा तीन तरीके के पायरिमिडीन और दो तरीके की प्यूरिन। प्यूरिन हमेशा दो ही तरीके की है और पायरिमिडीन तीन तरीके की है। क्या इसमें कुछ रहस्य है क्या? ये भी कहीं स्थिरता के लिए हेल्प कर रहा है क्या? देखते हैं। ठीक है, अच्छा, तो आप प्लीज इसको समझ चुके हैं, अब याद भी हो गया है तो नोट कर लीजिए। चलो, अभी तक हमने आरएनए की बात करी थी, अब डीएनए की थोड़ी सी बात करते हैं और दोनों को कंपेयर करते हैं ये जानने के लिए कि यार ऐसा क्या था, क्यों नेचर ने ऐसा करा कि आरएनए को हटा के डीएनए को जेनेटिक मटेरियल बना दिया, क्यों भाई, कुछ तो रहस्य है। ठीक है, चलिए देखिए, जो डीएनए है उसकी शुगर है डीऑक्सीराइबोज, ठीक है। और एक रहस्य मैंने आपको लास्ट स्लाइड पे नहीं बताया था, इसीलिए क्योंकि मैंने ये बताया था आपको कि जो नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं वो होते हैं दो तरीके के, प्यूरिन और पायरिमिडीन्स। जो प्यूरिन्स थे वो हमने दो तरीके के देखे थे, एडेनिन और ग्वानिन, और पायरिमिडीन थे तीन तरीके के, थाइमिन, साइटोसिन और यूरासिल। बेटा जो हम लोगों ने ये क्वेश्चन छोड़ दिया था ना आप, आपको सोचने के लिए कि पायरिमिडीन क्यों तीन तरीके के हैं, उसका रहस्य यही है क्योंकि तीन तरीके के तो हैं लेकिन एक न्यूक्लिक एसिड में दो ही तरीके के पाए जाते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें डीएनए की, तो डीएनए में जो कि पायरिमिडीन्स पाए जाते हैं पाए जाते हैं वो हैं थाइमीन और साइटोसिन। ठीक, वहीं पे आरएनए में जो पायरिमिडीन पाए जाते हैं वो होते हैं यूरासिल और साइटोसिन। तो इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि भाई आरएनए में था यूरासिल, उसको हटा के डीएनए ने अपने पास रखा क्या, थाइमीन। क्यों? वही एक रीजन है, स्थिरता बढ़ाने के लिए। तो कैसे स्थिरता बढ़ गई? स्थिरता ऐसे बढ़ गई कि जो यूरासिल है और जो थाइमीन है उनमें एक रिश्ता है। क्या रिश्ता है ये देखते हैं। जो थाइमीन है वो एक तरीके से यूरासिल का मॉडिफाइड फॉर्म है। जी हाँ बच्चों, जो थाइमीन है वो यूरासिल का ही मॉडिफाइड फॉर्म है। मतलब कि यूरासिल में अगर पांचवी पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप लग जाता है तो वो थाइमीन बन जाता है। समझ के? सेम कहानी है, स्थिरता को बढ़ाना है, यूरासिल को स्थिर बनाने के लिए उसको थाइमीन में कन्वर्ट कर दिया गया। कैसे कन्वर्ट कर दिया गया? पांचवी पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप लगा दिया गया। ठीक है, तो यूरासिल से थाइमीन बना, क्यों? स्थिरता बढ़ाने के लिए। स्थिरता, स्थिरता, स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी बढ़ाने के लिए मॉलिक्यूल के यूरासिल को स्थिरता बढ़ाने के लिए थाइमीन में कन्वर्ट कर दिया गया। कैसे? उसकी पांचवी मिथाइल, पांचवी कार्बन पे क्या लगा दिया गया? मिथाइल ग्रुप। ठीक है, समझ में आया? तो अभी आप इसको नोट करें और इस पे सारी बातें हम लोगों ने डिस्कशन करी हैं। एक पॉइंट और बचता है बेटा, इसको नोट करने से पहले मैं आपको एक बार ये पूरी चीज़ें समराइज कर देना चाहती हूँ कि क्यों बना आरएनए से डीएनए। इसलिए बना क्योंकि भाई डीएनए उत्तम अनुवांशिक पदार्थ था, उत्तम था, इनफैक्ट ये कह लो कि बेस्ट ही है। और क्यों? और, अ, अच्छा, तो उसके क्यों वो बे, बेस्ट है जेनेटिक मटेरियल डीएनए क्यों बेस्ट है? पॉइंट्स देख लो।
पहली बात यह है कि कोई भी एक अच्छा अनुवांशिक पदार्थ होने के लिए उसमें चार चीजें होनी थी। अब कौन-कौन सा क्राइटेरिया डीएनए फुलफिल करता है, कौन-कौन सा आरएनए फुलफिल करता है, इस पे भी बात हम करेंगे, ठीक है। फिर हम देखेंगे कि कौन जीता, कौन जीता इस रेस में, इस कंपटीशन में, है ना। तो पहला पॉइंट जो था वो ये है, इस पूरे चार्ट पे ध्यान दीजिए। पहला ये बता रहा है कि कोई भी उत्तम अनुवांशिक पदार्थ किन बातों से बनता है। तो उत्तम अनुवांशिक पदार्थ की चार कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, चार, अ, ये कह लीजिए कि उसकी एक चार विशेषताएं हैं जो हमको समझनी है। तो पहली विशेषता क्या है कि वो प्रतिलिपि बना लेगा अपनी। तो डीएनए अपनी प्रतिलिपि बना पाता है, बिल्कुल बना पाता है, तभी तो वो अपने, अ, क्या नाम है, संतति में भेज पाता है ना, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक, अ, जो उसकी कॉपी है वही तो जाएगी, पहली बात। दूसरा एक जो पॉइंट है वो ये है कि क्या आरएनए अपनी कॉपी बना पाता है? बिल्कुल बना पाता है भाई, आरएनए भी अपनी कॉपी बना लेता है। तो इस पॉइंट पे दोनों जीत गए, ठीक। अब बात आ रही है म्यूटेशन की, उत्परिवर्तन की। तो बेटा म्यूटेशन या उत्परिवर्तन या चेंज इन जेनेटिक मटेरियल, मतलब डीएनए के आज स्ट्रक्चर में चेंज, आरएनए के स्ट्रक्चर में चेंज, ये जरूरी है। जी हाँ, जरूरी है। क्यों? इसी से होता है एवोल्यूशन। लेकिन अगर बहुत जल्दी जल्दी म्यूटेशन होने लगा तो वो अच्छी बात नहीं है। तो डीएनए की क्वालिटी ये है कि उसमें म्यूटेशन होता है लेकिन स्लो होता है, है ना। यहां पे हम लिख सकते हैं कि स्लो म्यूटेशन होता है और आरएनए में होता है फास्ट म्यूटेशन, फास्ट म्यूटेशन, जो कि एक अच्छी बात नहीं है क्योंकि ये स्थिरता को चैलेंज कर देती है, स्थिरता को चैलेंज कर देती है, है ना। तो स्थिरता को जो कुछ चैलेंज कर रहा है वो अच्छी बात नहीं है, ठीक। तो इस तरीके से म्यूटेशन होना आरएनए में अच्छी बात नहीं है। ज्यादा आरएनए में म्यूटेशन होना उसको एक अच्छा जेनेटिक मटेरियल नहीं बनने देता। किसको बनने दे रहा है? डीएनए को, तो वहां म्यूटेशन कम है। तीसरी बात आप ये समझें, मेंडल्स लॉ। जब हमने बात करी थी कि जो मेंडल्स लॉ के अकॉर्डिंग कहते हैं कि कोई फैक्टर होते हैं जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाते हैं, फिर बाद में हमने देखा कि वो फैक्टर्स एक्चुअली जीन्स हैं, जीन्स हैं, जीन, जीन क्या है, एक डीएनए का सेगमेंट है, है ना। तो हमने ये समझा कि यार अब एक बात बताओ कि जब ये कह रहे हैं कि मेंडल्स लॉ है, मेंडल्स लॉ के अकॉर्डिंग वो जीन थे और जीन डीएनए के बने थे, तो ये वाली बात आरएनए में कैसे फिट है? बेटा दोनों बातें फिट हैं दोनों के लिए। एक चीज समझो आप कि जब डीएनए लक्षण को प्रस्तुत करता है अपने, तो पहले क्या बनाता है? आरएनए। सेंट्रल डॉगमा याद करो, मतलब कि अगर किसी लक्षण को प्रदर्शित होना है, ठीक है, ये बात बिल्कुल सही है कि डीएनए मेंडल के जितने भी लक्षण हैं, जिन फैक्टर्स की वो बात करता है, उन कैरेक्टर्स को एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन पहुंचा देता है जीन के फॉर्म में, लेकिन अकेले डीएनए नहीं कर पाएगा। जब वो डीएनए आरएनए में कन्वर्ट होगा, आरएनए प्रोटीन बनाएगा, तभी लक्षण दिखेगा। तो इसके लिए भाई दोनों की जरूरत है मेंडल्स लॉ को, ठीक है। तो इस केस में भी दोनों जीत गए। अच्छा, लेकिन जब बात स्थिरता की आती है तो एक ही मॉलिक्यूल है जो स्थिर है इन दोनों में से, और वो क्या है? डीएनए। डीएनए अधिक स्थिर होने की वजह से उत्तम अनुवांशिक मटेरियल है, है ना। ये एक बेटर जेनेटिक मटेरियल है, या कह सकते हैं एक बहुत ही अच्छा जेनेटिक मटेरियल है, बिकॉज इसमें स्थिरता बहुत ज़्यादा है। ठीक है बेटा, तो ये जो बहुत इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा है, पूरे बोर्ड पे बनाया है, आप इसे नोट कर लें। हाँ ओके बेटा, आपने नोट कर लिया, लेकिन मैं इसमें एक पॉइंट और ऐड करना चाहती हूँ। वो ये है कि जब हम बात करेंगे, अभी स्ट्रक्चर की बात करेंगे ना, तो हम देखेंगे कि जो डीएनए है ना, डीएनए का डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है और आरएनए का ना एक ही स्ट्रैंड होता है, है ना। कहने का मतलब है कि जो डीएनए है उसमें उसके दो जो न्यूक्लियोटाइड हैं, दो न्यूक्लियोटाइड चेन्स जो है वो आपस में एक स्ट्रक्चर बनाती है, हेलिक्स की तरह बनाती हैं, है ना। और लेकिन जो उसमें आरएनए में एक ही स्ट्रैंड होता है बेटा, जिसमें भी डबल स्ट्रैंड है वो ज़्यादा स्थिर है। तो यहाँ भी ये जो है ना, ये भी डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है, ये भी स्थिरता में मदद करता है, स्थिरता में मदद करता है, ठीक। लेकिन जो इसका ये जो सिंगल स्ट्रैंडेड मॉलिक्यूल है, ये इसको अस्थिर बना देता है, ठीक। तो इसलिए हम समझ सकते हैं कि भाई जब आरएनए पहला जेनेटिक मटेरियल था अर्थ पे, फिर जैसे जैसे अर्थ का एवोल्यूशन हुआ तो आरएनए की बजाय डीएनए जेनेटिक मटेरियल बना, तो क्या-क्या चेंजेस आए पहले हम एक बार समराइज करेंगे। चेंजेस ये आए थे कि जो अभी तक वो राइबोज शुगर यूज करता था आरएनए, अब उसने क्या, अब उसकी जगह कौन सी शुगर यूज हुई? डीऑक्सीराइबोज शुगर, ठीक है। तो आरएनए से बन गया डीएनए।
दूसरी बात क्या करी, जब डीएनए मॉलिक्यूल बन गया तो एक और भी चीज उसमें अंतर आ गया कि जो पायरिमिडीन था वहाँ पे थाइमीन, सॉरी यूरासिल जो आरएनए में था, अब वो कन्वर्ट हो गया क्या थाइमीन में। कैसे भाई? यूरासिल के साथ जो है पाँचवें मिथाइल कार्बन पे मतलब कि एक एक्स्ट्रा ग्रुप मिथाइल ग्रुप जुड़ गया, जिससे उसकी स्टेबिलिटी बन बढ़ गई और वो बन गया थाइमीन। तो दो अंतर आ गए, पहला ये कि शुगर अलग है, दूसरा ये कि न्यूक्लियोटाइड अलग है, स्थिरता बढ़ गई। तीसरा ये कि भाई उसकी तो एक चेन होती थी, आरएनए तो एक चेन का था, अब डीएनए में दो चेन है, दोनों चेन आपस में एक दूसरे को क्रॉस करें, फिर स्थिरता बढ़ा रही। ठीक है, तो स्थिरता बढ़ाने के लिए नेचर ने देखिए कितने इंटरेस्टिंग अरेंजमेंट्स करे हुए हैं, है ना बेटा? ठीक है, ओके। और कौन सा जेनेटिक मटेरियल बेटर है? डीएनए बेटर जेनेटिक मटेरियल है। क्यों? क्योंकि वो जो प्रॉपर्टीज हमने चारों डिस्कस करी हैं उन पे बेटर वो, अ, फिट होता है। ठीक, अब आपको ये नोट करना है, मैं थोड़ा हट जाती हूँ। ठीक है बेटा, तो अब हम लोगों ने ये देख लिया था कि भाई डीएनए के पास दो चेन है, अब इन दो चेनों का क्या स्ट्रक्चर है, कैसे ये काम कर रही हैं, इन सब के बारे में हम लोग अब देखने जा रहे हैं। ठीक है, तो देखो जो दो न्यूक्लियोटाइड की चेन्स हैं वो जुड़ी होती हैं आपस में, उनके बीच में एक लिंकेज होता है जिसको हम फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज कहते हैं। लेकिन बेटा इसको समझने से पहले ना एक बार हम पहले बेस पे चलते हैं इसके। ठीक है, तो देखो जो ये दो चेन आपको दिख रही है, है ना, दो चेन दिख रही है। अब इसमें एक बात आपको समझनी है कि ये जो ब्राउन कलर से है ना, ये क्या है? ये है शुगर। अभी हमने स्ट्रक्चर देखा था इसका। और ये जो पी है, जो पी है ये क्या है? ये फॉस्फेट ग्रुप है, है ना, जो पी है ये फॉस्फेट ग्रुप है, हमने ये देखा। और ये जो बीच में बने हुए ए टी जी सी, ये सब क्या है? ये सब नाइट्रोजनस बेस है। तो ये आपको डायग्राम में समझ में आया? ऐसे इधर देखोगे तो ये शुगर है, ये फॉस्फेट है, और ये क्या है? नाइट्रोजनस बेस है, ये वाला भी बेस है। तो डायग्राम में बेटा एक चीज को ध्यान दो कि जो इसका आधार है, जो पूरा बेस है, उसमें क्या क्या है? उसमें शुगर और फॉस्फेट ग्रुप है। ये बैकबोन बना रहा है, ये ये कह लो कि आधार बना रहा है, आधार।
ठीक है, आधार किसका बना है? शुगर का और फॉस्फेट ग्रुप का, उन दोनों से मिलके बना है क्या? आधार, पहली बात। और जो बीच में आते हैं, जो उसका बीच का पोर्शन है, उसमें क्या है? नाइट्रोजनस बेसिस। नाइट्रोजनस बेसिस बीच में आ रहे हैं, ठीक है, तो इसको ध्यान दो। अब कैसे ये स्ट्रक्चर बन के तैयार हुआ होगा, कैसे कैसे नेचर ने इसको अरेंज करा होगा और कैसे एक एक यूनिट आपस में जोड़ी होगी ना, देखते हैं। ठीक है, तो हमने ये देख लिया कि जो बैकबोन है वो शुगर और फॉस्फेट की बनी है और जो नाइट्रोजनस बेस है और शुगर। देखो पहले क्या बेटा इनमें जुड़, कौन सा जुड़ाव हमें पढ़ना है, पहले हमको एक ये जुड़ाव देखना है कि कैसे एक नाइट्रोजनस बेस और शुगर आपस में जुड़े हैं। ठीक, तो जब एक नाइट्रोजनस बेस और शुगर आपस में जुड़ते हैं तो कैसे ये कार्य कर रहा है। हम्म, देखो इसमें क्या होगा कि नाइट्रोजनस बेस जो है वो शुगर के पहले कार्बन के OH ग्रुप के साथ जुड़ेगी। पहले कार्बन, देखो पहला कार्बन ये है, इसके OH ग्रुप के साथ जो है नाइट्रोजनस बेस क्या करेगी, शुगर के पहले कार्बन के OH ग्रुप के साथ जुड़ के कौन सा बॉन्ड बनाएगी, N glycosidic linkage. N glycosidic linkage, इसको हमने क्या कहा, एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। इतनी बात क्लियर है। और इस जो ये एक यूनिट दोनों ने मिलके बना दी है ना, जो ये शुगर ने और नाइट्रोजन बेस ने मिलके जो एक यूनिट बनाई है, इसी को हम कहते हैं न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइड, ठीक, ये आप पढ़ चुके हैं पिछले क्लास में, लेकिन मैं एक बार रिवाइज कर देती हूँ। तो जो एक नाइट्रोजनस बेस और शुगर के साथ मिलके जो एक कॉम्बिनेशन बना है उसको कह रहे हैं न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोसाइड क्या है? नाइट्रोजनस बेस और शुगर का कॉम्बिनेशन है। किस कार्बन पे? पहले कार्बन पे। कैसे? जो नाइट्रोजनस बेस होता है वो पहले कार्बन के OH के साथ जुड़ता है। ठीक, हमने यही लिखा है और यही यहाँ पे ये मेंशन है। क्लियर हुआ इतना? चलो अब हम देखते हैं कि जो पहला का, जो पांचवा कार्बन है, पहले कार्बन पे तो कौन जुड़ गया? ये जुड़ गया आ, नाइट्रोजनस बेस। जो पांचवा कार्बन है ये, इस पे कौन जुड़ेगा? इस पे जुड़ेगा फास्फोरस। जो पांचवें कार्बन पे जुड़ेगा क्या? फास्फोरस। तो जब फास्फोरस किसके साथ जुड़ा? OH ग्रुप के साथ। और तब ये फॉस्फेट ग्रुप जब जुड़ गया पांचवें कार्बन के साथ, तो ये जो चीज बनी इसको बोला न्यूक्लियोटाइड। ठीक है, तो ये जो पूरा अरेंजमेंट है ये जो पूरा अरेंजमेंट है यहाँ का, इतने से इतने का, इसको हमने क्या बोला है? इसको बोला है हमने न्यूक्लियोटाइड। अब जब ये पूरा अरेंजमेंट बन गया तो हम इसे क्या बोलेंगे? न्यूक्लियोटाइड। टाइड। इसको क्या बोलेंगे? न्यूक्लियोटाइड। एक बार फिर से समझिए, अगर नाइट्रोजनस बेस है ना, एक मिनट, नाइट्रोजनस बेस अगर जुड़ता है शुगर के साथ में तो क्या कहलाता है? न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइड, ठीक, समझ गए। और अगर इसी कॉम्बिनेशन में फॉस्फेट ग्रुप जुड़ जाता है तो ये क्या कहलाता है? न्यूक्लियोटाइड। ओके, तो ये क्या कहलाता है? न्यूक्लियोटाइड, है ना। बात क्लियर हुई? एक बार फिर से आप समझो कि नाइट्रोजनस बेस अगर शुगर के साथ जुड़ता है तो हम इस कॉम्बिनेशन को कहते हैं न्यूक्लियोसाइड, और अगर उसमें फॉस्फेट ग्रुप और ऐड हो जाए तो इस पूरे कॉम्बिनेशन को कहते हैं क्या? न्यूक्लियोटाइड। ठीक है, ओके ओके। तो ये चीज आपने देखी कि किस तरीके से न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड बनता है, है ना। चलो बेटा अब नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, लेकिन इससे पहले आपको भाई वही काम करना है, पहले इसको नोट करना है। और बेटा मैं आपको प्रॉमिस कर रही हूँ कि अगर आपने ये टॉपिक सीख लिया ना, आपको बायो में कभी किसी और टॉपिक में ना प्रॉब्लम ही नहीं आएगी, क्योंकि आप उसका बेस समझ जाओगे, आप कुछ ना कुछ सोचोगे यार कहीं ना कहीं इसका रिलेशन, हर चीज़ का रिलेशनशिप मॉलिक्यूलर Biology से होता है। मतलब हमारी सेल में जो कुछ भी हो रहा है ना, हमारी बॉडी में कुछ भी हो रहा है, उसमें हमारी बॉडी की हर सेल का योगदान है, है ना। तो इसी तरीके से कैसे वो सेल और और किसी भी सेल में जो हो रहा है उसके लिए उसके न्यूक्लिक एसिड का कितना, उसका न्यूक्लियस का कितना बड़ा योगदान है। तो पूरी बॉडी, मतलब एक तरीके से आप पूरे यूनिवर्स की संरचना को समझ जाओगे अगर आप ये टॉपिक समझ गए तो। और I am very much sure कि आज के बाद इसकी प्रॉब्लम खत्म। ठीक है, चलो ओके। तो अब हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे आ गए हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कि double helical structure. Double helical structure मैंने आपको पहले ही सारे पॉइंट बताए, लेकिन कुछ और भी तो है जो बहुत इंटरेस्टिंग है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये दिया था किसने? वॉटसन और क्रिक ने। वॉटसन और क्रिक ने दिया था कब? 1953 में।
इसको किसने दिया था? वॉटसन और क्रिक ने दिया था। और कब दिया था? 1953 में। तो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर मतलब दो हेलिक्स आपस में है। अच्छा बेटा, जब कोई एक साइंटिस्ट कोई, अ, या ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट कोई रिसर्च करता है तो वो उनका तो योगदान होता ही है, लेकिन उनसे पहले भी किसी ने उसमें काम किया होता है, वो उस काम को आगे ले जाते हैं, ठीक है। तो जब डबल हेलिकल स्ट्रक्चर आया था डीएनए का, तो उसमें और भी दूसरे साइंटिस्ट का योगदान था जिनके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो वो कौन से साइंटिस्ट हैं जिनके बारे में हम बस इतना जान लें कि एक्सरे से जो स्ट्रक्चर बनाया था, किसने स्ट्रक्चर देखा था? मॉरिस विल्किंस और रोजलिंड फ्रैंकलिन, इन दोनों ने मिलकर एक स्ट्रक्चर देखा था डीएनए का, जिसको डिस्क्राइब किसने किया? वॉटसन और क्रिक ने, ठीक है। तो योगदान उनका भी कम नहीं है, है ना बेटा। चलो, तो ये देखो कि डबल हेलिक्स, एक हेलिक्स ये है और दूसरा हेलिक्स ये वाला है, है ना बेटा। तो डबल हेलिक्स इस तरीके से आ गया है। अब हमें ये चीज देखनी है कि यहाँ पे ये जो हमें ये दिख रहा है ना, ये बेस पेयर है एडेनिन का थाइमिन के साथ में, ग्वानिन का साइटोसिन के साथ में, और ये क्या है? शुगर फॉस्फेट का बेस है, है ना। जो शुगर और फॉस्फेट का हमने कहा ना कि बेस बनाते हैं, तो भाई आधार तो उन्हीं का बना है, दिख गया हमें। और बीच में क्या है? न्यूक्लिक, वो नाइट्रोजनस बेसिस है, नाइट्रोजनस बेसिस है। नाइट्रोजनस बेसिस में क्या है? एडेनिन हमेशा पेयर करेगा किसके साथ में? थाइमिन के साथ में। A T A T G C, A T A T G C. Adenine हमेशा किसके साथ पेयर कर रहा है? थाइमिन के साथ में। एडेनिन थाइमिन, एडेनिन थाइमिन, याद कर लो। दूसरी बात है, ग्वानिन हमेशा किसके साथ में पेयर कर रहा है? साइटोसिन के साथ में। A T G C, guanine किसके साथ में पेयर कर रहा है? साइटोसिन के, ठीक है। तो याद हो गया ए टी जी सी, ठीक है बेटा। तो अब आपको ये देखना है, और इसको जो है हिंदी में द्विकुंडली डीएनए कहते हैं, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर को कहते हैं द्विकुंडली डीएनए, ठीक है, ओके। अब जो बेस, अब इसके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है पहले उनको देखना जरूरी है कि जो बेस पेयरिंग होती है दो स्ट्रैंड के बीच में, वो होती है कैसी, जिसको बताया है किसने? चारगाफ रूल ने। भाई एक साइंटिस्ट और थे, उनका भी कंट्रीब्यूशन बहुत ही गजब का है। उन्होंने ये बताया है कि जब हमने ये बात करी थी, आपको याद करा, करा देते हैं कि प्यूरिन्स दो तरीके की होती हैं, कौन सी? एडेनिन और ग्वानिन। और पायरिमिडीन्स जो होती हैं, हम अगर डीएनए की बात करें तो वो भी दो तरीके की हैं, थाइमिन और साइटोसिन, ठीक है। तो वो चारगाफ रूल ने हमेशा ये बोला कि जो प्यूरिन है एडेनिन है वो हमेशा थाइमिन के साथ में पेयर करेगी। हमेशा एक प्यूरिन का जो पेयरिंग होगी वो एक पायरिमिडीन के साथ होगी और दूसरी प्यूरिन की पेयरिंग दूसरे पायरिमिडीन के साथ में होगी। कभी भी प्यूरिन प्यूरिन आपस में बॉन्ड नहीं करेंगे, कभी कभी पायरिमिडीन पायरिमिडीन नहीं करेंगे। एक प्यूरिन होना चाहिए, दूसरा पायरिमिडीन होना चाहिए। ये चारगाफ रूल ने बोला। दूसरा बात ये उन्होंने बोली कि डीएनए में प्यूरिन बेस की मात्रा पायरिडीन पायरिमिडीन बेस के बराबर होगी। बिल्कुल होगी भाई, जब उन आपस में उनको पेयर करना है तो जितने हैं दोनों के बराबर चाहिए ना, बराबर न्यूक्लिक एसिड वो सॉरी नाइट्रोजनस बेसिस चाहिए जब उनको पेयरिंग करनी है, तो इसलिए हमेशा प्यूरिन पायरिमिडीन की बराबर मात्रा होगी। क्लियर? दूसरी बात यह है कि एडेनिन की मात्रा, एडेनिन की मात्रा थाइमिन के बराबर होगी और ग्वानिन की मात्रा साइटोसिन के बराबर होगी। क्यों? क्योंकि भाई इनकी आपस में पेयरिंग होगी, ठीक। और उसको अगर हम एक इक्वेशन से पूरे चारगाफ रूल को समराइज करते हैं तो वो ये है, A plus T is proportional to G is to C, है ना। G और C, ग्वानिन और साइटोसिन मिलके हमेशा एडेनिन और, और थाइमिन के बराबर होंगे, है ना, क्योंकि दोनों की बेयरिंग, सॉरी प्रपोर्शन में होंगे। क्यों? क्योंकि दोनों की पेयरिंग हो रही है, ए की पेयरिंग हमेशा टी के साथ में है, जी के साथ में सी के साथ में है, तो इनका एक प्रपोर्शन है जो हमेशा से मेंटेन रहेगा। ठीक है बेटा, तो मुझे लगता है कि ये आपको क्लियर हो गया है और आप इसे प्लीज नोट करें, प्लीज इसे नोट करिए। तो सबने नोट कर लिया है, है ना। चलो अब हम जो नेक्स्ट देखो, जो डबल हेलिक्स है ना, या फिर ये द्विकुंडली डीएनए जो है, इसकी बहुत खास बात है बेटा, इसकी वजह से ना बहुत सारी प्रॉपर्टीज डीएनए के पास आ जाती हैं। हाँ, बहुत सारी विशेषताएं आ जाती हैं डीएनए के पास, उसकी सिर्फ डीएल डबल हेलिकल स्ट्रक्चर की वजह से, है ना। ये डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर या द्विकुंडली डीएनए की बहुत सारी खास बातें हैं जो बहुत काम की हैं, पहले देखते हैं, ठीक है। दूस देखो, अभी तक हमने ये देखा कि ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला है, बिल्कुल चेन है, बिल्कुल है, दो चेन से आपस में जो है हेलिक्स स्ट्रक्चर बना रही है, है ना। साथ में जिसका आधार हमने देखा वो शुगर और फॉस्फेट का था, और भीतर की तरफ हमें नाइट्रोजनस बेसिस दिख रहे थे, बिल्कुल दिख रहे थे, है ना। अब हमें एक चीज देखनी है कि जो एक ऐसे हेलिक्स है, एक ऐसे हेलिक्स है, तो जो इसके बीच का जो डिस्टेंस है ना, इसको हम कह रहे हैं पिच।
और जब एक पिच की लंबाई नापी गई तो वो निकली कितनी? 304 नैनोमीटर, 304 नैनोमीटर। और एक पिच में कितने बेस पेयर पाए गए थे? 10। ठीक है, तो इस तरह से करके करके 10 बेस पेयर हर पिच में पाए गए, 10 बेस पेयर में। तो अगर 10 बेस पेयर के बीच में ये जो डिस्टेंस है ये तीन पॉइंट फोर नैनोमीटर, अ, 3.4 नैनोमीटर की पूरी ये डिस्टेंस है यहाँ से लेके यहाँ तक का, इसके बीच में 10 द-, अ, बेस पेयर पाए गए हैं, तो दो बेस पेयर के बीच की दूरी कितनी होगी? दो बेस पेयर के बीच की दूरी होगी, इसको डिवाइडेड बाय 10, इसको अगर हम 10 से भाग दे दें तो जो आएगा वो दो बेस पेयर के बीच की दूरी होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी। तो कितनी होगी वो? वो होगी 0.34 नैनोमीटर। दो बेस पेयर के बीच की दूरी होगी 0.34 नैनोमीटर, 0.34 नैनोमीटर। दो बेस पेयर के बीच की दूरी कितनी हो गई? Three point, sorry, point three four nanometre, point three four nanometre. क्या दूरी है? दो बेस पेयर के बीच की दूरी कितनी है? 0.34 नैनोमीटर। और एक पिच में, इसमें एक पिच है, इसमें इसकी क्या लंबाई है? इसकी लंबाई है 3.4 नैनोमीटर, और जिसमें कि 10 बेस पेयर एक साथ पाए जाते हैं तो उसको जब 10 से डिवाइड करा देंगे तो दो बेस पेयर की दूरी पता चल गई। देखा कितने काम का ये स्ट्रक्चर था। ठीक है, दूसरी बात ये कह रहे हैं कि जो ये स्ट्रैंड होते हैं, ये जो इसका ये हमने अभी जो इसके वो बनाए हैं, जो दो पार्ट्स या दो स्ट्रैंड कह लो, ये और दूसरा दूसरे कलर से बना रहे हैं, है ना, ये एक दूसरे के एंटी पैरेलल चलते हैं। ये भी बेटा स्थिरता बढ़ाने के लिए है। एंटी पैरेलल मतलब एक में एक तरफ 3 डैश एंड होगा तो दूसरे में 5 डैश, दूसरी तरफ 5 डैश होगा। और इधर क्या है, इधर जहां 3 है उधर ये 5 है, और जिधर 5 था उधर ये 3 है। तो एंटी पैरेलल चलते हैं, मतलब इनकी पोलैरिटी ऑपोजिट होती है एक दूसरे की। ठीक है बेटा, हाँ, तो एक स्ट्रैंड चलता है 3 डैश टू 5 डैश और दूसरा स्ट्रैंड चलता है 5 डैश टू 3 डैश। ठीक, अब और इंपॉर्टेंट बात कि स्टेबिलिटी और कैसे बढ़ाई जाए, तो इसके लिए इन्होंने क्या करा है कि हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनाए हैं। किसके बीच में? जो नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं ना, इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। और कैसे, जिससे कि उसकी स्टेबिलिटी या स्थिरता बढ़ाई जा सके। कैसे होती है? एडेनिन और थाइमिन के बीच में 2 बॉन्ड होते हैं और जी और सी के बीच में, ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में 3 हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं। देख रहे हैं आप, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना के स्थिरता बढ़ाई गई। किसके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग? नाइट्रोजनस बेसिस के बीच में। किसके? कितने देखने हैं, एडेनिन और थाइमिन के बीच में दो बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक है। ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक। हम लोगों ने अब ये टॉपिक देख लिया है। तो दो बॉन्ड एडेनिन और थाइमिन के बीच में, तीन बॉन्ड ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में। अब एक और बात है, हमेशा प्यूरिन के सामने पायरिमिडीन आ रहा है, क्यों? स्थिरता बढ़ा दो भाई, स्थिर, स्थिरता। जितना स्टेबल स्ट्रक्चर उतना अच्छा बायोमोलिक्यूल, उतना अच्छा ही, इनफैक्ट बायोमोलिक्यूल नहीं बोलना चाहिए, बोलना चाहिए उतना ही अच्छा जेनेटिक मटेरियल, जितनी ज़्यादा स्टेबिलिटी। तो इसीलिए डीएनए ने खूब सारे <laughs> अरेंजमेंट करे कि कैसे भी करके उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाए, ठीक है। चलो बेटा, तो ये चीज़ हमने सारे देख लिए, आप प्लीज़ इसे नोट करिए, फिर हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ओके, अब देख लेते हैं भाई, प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स का डीएनए अलग-अलग होता है। क्यों अलग-अलग होता है, कैसे अलग-अलग होता है? क्या उसमें भी कुछ ऐसा था कि प्रोकैरियोट ही ज़्यादा एडवांस हो गई, यूकैरियोट का डीएनए बना रहा है? बिल्कुल ऐसा है, और ये कैसे है ये हम लोगों को समझना है, ठीक है बेटा। तो देखो, जो प्रोकैरियोट हैं जिसमें कौन सी किंगडम आती है, एक ही किंगडम आती है जिसका नाम है मोनेरा, जिसमें आते हैं आपके बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया में जो होता है वो ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है, है ना, ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है। उसमें जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो एब्सेंट है, इसके लिए उसको ट्रू न्यूक्लियस नहीं कह रहे हैं। और उसको जो जेनेटिक मटेरियल है वो जो है डीएनए, सर्कुलर डीएनए के फॉर्म पे पड़ा रहता है, circular double stranded डीएनए molecule पड़ा रहता है कहाँ, उसके कोशिका द्रव्य में, है ना। तो प्रोकैरियोटिक डीएनए की क्या खास बात है, एक तो उसमें हिस्टोन प्रोटीन नहीं होगी, दूसरा यह है कि डीएनए कोशिका द्रव्य में पाया जाता है, पाया जाता है, और ये सर्कुलर डीएनए है, इसी को हम वृत्ताकार डीएनए कहेंगे, है ना। इतनी बात क्लियर है। अब आपके मन में एक क्वेश्चन हो रहा, यार ये हिस्टोन प्रोटीन क्या होती है, मैम ने तो बताया नहीं। बेटा बताऊँगी, अभी इतना इंटरेस्टिंग है ना ये टॉपिक कि इसको बताने के लिए एक नेक्स्ट स्लाइड है, पूरा टॉपिक है ये, है ना। तो पहले आप ये समझ लो कि प्रोकैरियोटिक डीएनए में हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाई जाएगी, पाई किसमें जाएगी, यूकैरियोट्स में, जिनका ट्रू न्यूक्लियस होता है, जिसमें बाकी सारी किंगडम आ जाती। कौन सी, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी, एनिमेलिया, ये सब आ जाती हैं। इन सब के पास कैसा है बेटा, यूकैरियोटिक सेल्स हैं, ट्रू न्यूक्लियस है, इन सब के पास हिस्टोन प्रोटीन पाई जाएगी। ठीक, दूसरी बात क्या है कि इनका जो डीएनए है ना वो उनके न्यूक्लियस में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है और क्लोरोप्लास्ट में भी पाया जाता है। ठीक, इनका जो डीएनए है वो लीनियर है, रेखाकार है, वो सर्कुलर नहीं है, वो रेखाकार है, लीनियर डीएनए है, एक लाइन की तरह का डीएनए, लाइन सी बनी है। और सर्कल बनी है तो प्रोकैरियोटिक डीएनए है, लाइन बनी है तो यूकैरियोटिक डीएनए है। ठीक है, आप इसको विजुअलाइज करने की कोशिश करें और नोट जरूर करें। डायग्राम अभी नहीं समझना है, डायग्राम नेक्स्ट पेज पे समझाऊँगी, लेकिन पहले आप बस बेसिक डिफरेंस को समझने की कोशिश करें कि कुछ हिस्टोन प्रोटीन है जो प्रोकैरियोट में नहीं होती है, यूकैरियोट में होती है। प्रोकैरियोट क्योंकि पुरानी टाइप की सेल है तो उसमें जो भी, आ, स-, स-, डीएनए है वो सर्कुलर डीएनए है, वो साइटोप्लाज्म में पड़ा रहता है। यूकैरियोटिक एडवांस सेल है, उसमें जो है उसका जो डीएनए है लीनियर फॉर्म में रहता है और न्यूक्लियस के अंदर रहता है। इतना पता हो। अब उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। नोट प्लीज नोट बेटा। चलो, तो अभी इस बात को समझना है कि बेटा अभी हम लोगों ने ये देखा कि जो हम लोगों का वो होता है डीएनए होता है, है ना, उसकी, अ, जो, जो एक दो बेस पेयर की जो बीच की दूरी थी वो हमें कितनी मिली थी, वो मिली थी पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर, है ना, पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर उसकी दूरी मिली थी। तो पहले हम इस सब, ये सब डाटा यूज़ करके पहले हम ये समझेंगे कि भाई जो हमारा डीएनए है ना उसका साइज कितना है। ठीक है, अच्छा बेटा जो डीएनए है ना, डीएनए की पैकेजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। बात यह है कि डीएनए जो है एक बड़ा ही पतला सा थ्रेड है, है ना, थ-, थ्रेड की तरह है। तो उसको जब हम अपने न्यूक्लियस के अंदर पैक करेंगे तो पहले हमें तो पता तो हो कि थ्रेड कितना बड़ा है, फिर ही तो उसकी पैकिंग होगी ना। तो ये सारी चीज़ें हम जो पढ़ने जा रहे हैं इसी को कहते हैं ये न्यूक्लियोसोम मॉडल। ये कैसे बना है, कैसे कैसे हमारी बॉडी, हमारी सेल के अंदर न्यू-, अ, हमारी न्यूक्लियस के अंदर डीएनए पैक्ड एकदम, अ, वैसे अच्छे से रखा गया है, कैसे नेचर ने उसको रखा है, ये पढ़ेंगे। और इसमें हिस्टोन प्रोटीन का क्या योगदान है ये भी पढ़ेंगे। ठीक है बेटा, ओके। देखो मैमल्स में जो डीएनए होता है उसकी लंबाई रिसर्च ने बताई है कि 2.2 मीटर है, 2.2 मीटर है ना बेटा। और हमने ये देख लिया है ऑलरेडी कि दो बेस पेयर के बीच की जो दूरी है वो है 0.34 नैनोमीटर।
है ना। और जिसको हम ऐसे लिख सकते हैं 0.34 into ten to the power minus nine metre, nanometre हो जाएगा, ठीक है। अब हमने देखे, रिसर्च ने हमें ये भी बताया कि टोटल बेस पेयर जो होते हैं मैमल में वो कितने होते हैं, वो होते हैं 6.6 into ten to the power nine base pair है। इतने ढेर सारे बेस पेयर हैं। तो इसकी पूरी लंबाई जानने के लिए हम क्या करें कि जो दो बेस पेयर के बीच की जो एक दूरी मिली है उसको टोटल बेस पेयर से हम अगर मल्टीप्लाई कर दें, जितने टोटल बेस पेयर हैं, तो पता चल जाएगा ना कि कितनी लंबाई है उस थ्रेड की, है ना। मतलब कि हमको एक यूनिट की नाप पता है और उस यूनिट और उसमें कितनी यूनिट्स है, सब यूनिट से मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना बेटा। मतलब कि जैसे हम कह रहे हैं कि एक, अ, पेंसिल की कीमत दस रुपए है, ठीक है, और हमें पता है कि बॉक्स में पांच पेंसिल हैं, तो टोटल पेंसिल की कीमत कितनी हो गई, पचास रुपए हो गई, है ना। तो उसी तरीके से दो बेस पेयर के बीच की जो दूरी है वो है पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर और टोटल बेस पेयर कितने हैं, six point six into ten to the power nine. तो जब हम इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें जो दूरी मिलती है वो मिलती है टू पॉइंट टू मीटर की। तो इतना लंबा डीएनए हमारी सेल के अंदर होता है, ठीक। तो कैसे वो रखता है, कैसे उसकी पैकेजिंग करते हैं, ये हमें अब जानना है, ठीक। तो न्यूक्लियस का जो साइज है भाई वो तो बड़ा छोटा सा है, वो तो ten point six, ten to the power minus six metre ही है, और इतना बड़ा हम कैसे उसमें रखेंगे? तो इट मीन्स कि उसकी पैकेजिंग बहुत अच्छे से करेंगे, है ना। पैकेजिंग बेटा कहीं भी चीज़ों को अगर हम लोग छोटी सी कम जगह में अगर हमें चीज़ों को मैनेज करना है तो हमें उसको अच्छे से पैक करना होता है, इजंट इट? तो बस वैसे ही नेचर ने क्या करा है कि खूब लंबा सा थ्रेड था डीएनए का, उसको न्यूक्लियस के अंदर फिट करना था, तो खूब सारी पैकेजिंग करी है। तो कैसे करी है देखो, पैकेजिंग करने के लिए उसने क्या करा है कि एक प्रोटीन ली है जिसका नाम है हिस्टोन प्रोटीन, ठीक। ये होती है बेसिक प्रोटीन। अच्छा देखो बेटा, अभी हमने कहा कि डीएनए मतलब डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, तो उसका नेचर क्या होगा, एसिडिक होगा, एसिड है तो एसिडिक नेचर होगा। और जो हमने प्रोटीन ली इसका नाम है हिस्टोन प्रोटीन, जो कि एक बेसिक प्रोटीन होती है, ठीक। तो हमने एक बेसिक प्रोटीन ली जिसका नाम था हिस्टोन, हमने क्या नेचर ने, और उसमें अच्छा कोई भी प्रोटीन बेसिक इसके लिए है क्योंकि इसमें बेसिक एमिनो एसिड ज्यादा है। जैसे इस केस में क्या है, लाइसिन और आर्जिनिन बहुत ज्यादा है, ठीक। तो बेसिक प्रोटीन ली जिसका नाम हिस्टोन था। फिर हमने क्या करा कि हिस्टोन के ना आपस में आठ यूनिट जोड़ किए, तो उसको हमने बोला हिस्टोन ऑक्टामर, है ना, उसको हमने बोला हिस्टोन ऑक्टामर। और उसके ऊपर हमने जो डीएनए का अपना थ्रेड था, जो धागा था, ये देख रहे हैं आप, ये जो डीएनए का थ्रेड है, ये इसके ऊपर हमने लपेटना चालू कर दिया, ठीक। क्योंकि डीएनए में कौन सा चार्ज है? नेगेटिव चार्ज है, डीएनए में नेगेटिव चार्ज है, प्रोटीन में इस पे ऑक्टामर पे पॉजिटिव चार्ज है, तो वो उसके ऊपर पोलैरिटी की वजह से, चार्ज की वजह से लिपट गया आसानी से, ठीक। अब फिर क्या किया गया, तो ये जो एक इसको पूरा बोला गया न्यूक्लियोसोम। एक हिस्टोन ऑक्टामर पे जितना डीएनए कॉइल हो जाता है उसको कहते हैं न्यूक्लियोसोम। और कितने डीएनए कॉइल होते हैं? 220 पेयर उस पे आ जाते हैं, डीएनए हेलिक्स के 220 पेयर उसके ऊपर आ जाते हैं, ठीक है बेटा। अब इस चीज को आपको समझना है, तो हिस्टोन की 8 यूनिट मिला के हिस्टोन ऑक्टामर, ऑक्टामर बना था, जो कि आपने डायग्राम में ये देख लिया। अब इस तरीके के जो ऑक्टामर्स हैं, इनको एक ऑक्टामर पे 220 पेयर, फिर ऐसे ऐसे करते करते खूब सारे ऑक्टामर्स को इकट्ठा कर लेते हैं, और फिर जो है उससे बनता है क्या, क्रोमैटिन थ्रेड। जो क्रोमैटिन का जो धागा होता है वो इससे बन जाता है। क्यों, कैसे? उसमें खूब सारे न्यूक्लियोसोम्स वो है, आ, मतलब जुड़े हुए हैं, रिपीट हो गए हैं, ठीक। अब बेटा जो क्रोमैटिन थ्रेड है, आपको याद होगा कि जब सेल डिवीजन होगी तो वही कंडेंस करके क्या बना लेता है, क्रोमोसोम। ये कॉइल करेगा और क्या बनाएगा, क्रोमोसोम बनाएगा। कब बनाएगा? जब सेल डिवीजन होगा, जब कोशिका का विभाजन होगा, तब वो जो है क्रोमोसोम बना लेगा, है ना बेटा। तो ये जो है, तो अगर हम इसको देखते हैं, अगर माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो ये जो डोरी पे बीड्स की तरह जो न्यूक्लियोसोम है ना, ये ऐसे लगता है कि ये थ्रेड पे बीड्स की तरह, मतलब मोतियों की तरह आपको दिखेंगे डायग्राम में, ठीक है। अच्छा, अब बेटा एक बार पिछले डायग्राम पे आते हैं आपको कुछ क्लैरिटी के लिए। हाँ, तो ये आपने देखा था ना कि ये हमारा डीएनए थ्रेड की तरह है, इस डायग्राम में दिख रहा है, है ना बेटा। अच्छा, और ये देखो, ये हिस्टोन ऑक्टामर है जिसके ऊपर ये कॉइलिंग करी गई है, तो इसीलिए इस पूरी संरचना को क्या बोल रहे हैं, न्यूक्लियोसोम, न्यूक्लियोसोम। तो ये क्वेश्चन आपके बोर्ड में आ सकता है, न्यूक्लियोसोम मॉडल, ठीक, किसका, डीएनए को पैकेज करने का, किसके अंदर, न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है बेटा। चलो अब नेक्स्ट स्लाइड्स पे आते हैं, तो आप इसे प्लीज नोट करिए ताकि मैं फिर नेक्स्ट स्लाइड पे चलूं।
हाँ तो बेटा अब हमने ये देखा कि इस तरीके से हिस्टोन की प्रोटीन, हिस्टोन प्रोटीन की वजह से डीएनए में पैकेजिंग हुई है। बेटा अब और हाई लेवल पैकेजिंग जब हम करते हैं ना, क्यों जब क्रोमोसोम बनेगा तो फिर हम और हाई लेवल पैकेजिंग करनी पड़ेगी और कंडेंस करना पड़ेगा, धागों को और पास पास रखना पड़ेगा, तब हमें नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स भी होती हैं, उनका इस्तेमाल भी करना होता है, ठीक है। इनफैक्ट नेचर ने करा है। तो जो क्रोमैटिन है उसके, अच्छा बेटा एक बात को समझना है आपको, एक बात को समझना है कि जब भी डीएनए की कॉइलिंग होगी, जब भी डीएनए एक स्ट्रक्चर बनाएगा, कॉइल का, पहले तो वो क्रोमैटिन थ्रेड बनाएगा। जब क्रोमैटिन थ्रेड बनाएगा ना तो बेटा क्रोमैटिन तो तब रहता है जब सेल विभाजन नहीं कर रही है, सेल में पड़ा रहता है उसके न्यूक्लियस में क्रोमैटिन के धागे, है ना बेटा। लेकिन जब उसको सेल डिवीजन करना होगा तो उसके लिए जो है उसको, उसको क्रोमोसोम में बदलना होगा, ठीक है, बदलना है क्रोमोसोम में। तो क्या सब पार्ट, सारा पार्ट क्रोमोसोम में बदल के डीएनए बनाएगा, सॉरी सब लक्षण बनाएगा, लक्षण पहुंचाएगा एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन? नो नो नो। जब ये पड़ा रहता है ना क्रोमैटिन थ्रेड सेल के अंदर, मैं थोड़ा सा आपको डायग्राम से समझाती हूँ। जैसे मान लो ये सेल है, ये इसका न्यूक्लियस है, इसके अंदर क्रोमैटिन थ्रेड पड़ा है रेस्टिंग स्टेज में। तो अगर हम इसकी स्टेनिंग करें ना, स्टेन करें, तो इसका जो कुछ भाग है, जैसे अगर हम मान लीजिए डायग्राम इससे बनाते थे, तो कुछ भाग है वो डार्क कलर लेगा, कुछ भाग है वो लाइट कलर लेगा। तो बेटा जो डार्क कलर वाला भाग है वो नहीं करता ट्रांसक्रिप्शन, समझ रहे हैं ना, वो, वो प्रोटीन नहीं बनाता है, ये प्रोटीन डार्क वाला भाग नहीं बनाता है, प्रोटीन नहीं बनाएगा डार्क वाला भाग। और जो लाइट वाला भाग है, जो लाइट में हमने दिखाया है, लाइट वाला भाग है, वो बनाएगा प्रोटीन, ठीक। तो जो भाग प्रोटीन बनाता है, हल्का रंग लेने वाला भाग ट्रांसक्रिप्शन करता है, मतलब कि वो प्रोटीन बनाता है, और उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं यूक्रोमैटिन, ठीक। वहीं पे जो गाढ़ा वाला भाग है जिसको हेटेरोक्रोमैटिन बोलते हैं, ये गाढ़ा रंग लेता है और ये ट्रांसक्रिप्शन या प्रोटीन नहीं बनाता। बेटा इसको कॉन्सेप्ट इतना इंटरेस्टिंग यहाँ पे आ गया है ना कि पहले आप उसे समझ लीजिए, फिर ही आप ये गाढ़ा और हल्के पे जाइएगा। बेटा देखिए, जब धरती पे जीवन प्रारंभ हुआ तो उस समय की जो एनवायरनमेंट था वो डिफरेंट था, है ना, जो, जो जीवियों की नीड थी वो डिफरेंट थी। तो उस समय वो जो प्रोटीन बना रहे थे, आज जरूरी नहीं कि उनको वही प्रोटीन चाहिए।
ठीक, समय के साथ कुछ ऐसी प्रोटीन है, कुछ ऐसी चीजें हैं जो अब हम लोगों को नहीं चाहिए, तो उनसे रिलेटेड जितना जेनेटिक मटेरियल है, उनसे रिलेटेड वाला जो डीएनए है वो, वो हेटेरोक्रोमैटिन के फॉर्म में पड़ा रहता है सेल के अंदर। मतलब वो कोडिंग नहीं करेगा, वो पड़ा है, वो एक तरीके से अब काम नहीं आ रहा, क्योंकि वो पहले काम आता था लेकिन अब विकास होने के बाद अब उसकी जरूरत नहीं है। तो आज के समय में हमें जिस जिस प्रोटीन की जरूरत है उसकी कोडिंग के लिए हमारे पास यू क्रोमैटिन है, ठीक। और हेटेरोक्रोमैटिन वो पार्ट कोड, वो प्रोटीन्स कोड करता है जिनकी अब हमें जरूरत नहीं है, इसके लिए वो कोडिंग नहीं करता है, ठीक। लेकिन बेटा वो इंपॉर्टेंट है, जब हम लोग एवोल्यूशन की स्टडी करते हैं ना तो हेटेरोक्रोमैटिन की स्टडी करते हैं ताकि पता चले कि कैसे मानव का विकास हुआ है, दूसरी जातियों प्रजातियों का कैसे विकास हुआ है। तो बहुत इंटरेस्टिंग है ये। Okay, so please note it down. चलो ठीक है, तो बेटा अब हमारी नेक्स्ट स्लाइड आ गई है, वो है कि अनुवांशिक पदार्थ की खोज, है ना। तो अनुवांशिक पदार्थ की खोज कब हुई, कैसे हुई, कितना समय लगा, इसको हम लोग एक बार तो सरसरी निगाह से देख चुके हैं कि सौ साल लगे थे, लेकिन प्रॉपरली कैसे हुई, किस किस साइंटिस्ट ने क्या क्या योगदान करे, कौन कौन से मेजर एक्सपेरिमेंट्स थे जिनके, जिनसे ये क्लियर हुआ कि हाँ भाई डीएनए is the main genetic material, ठीक है। तो वो चीज़ें हमें अब देखनी है, ठीक है बेटा। तो पहला है कि उन्नीस सौ एक में सटन और बॉवरी ने, इन्होंने क्या दिया था, ये बताया था कि अनुवांशिक सूचना पीढ़ी दर पीढ़ी क्रोमोसोम या गुणसूत्र के द्वारा ट्रांसफर होती है। ये हम लोग पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं, जहां हम लोग क्रोमोसोमल बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस की बात कर रहे थे कि हाँ क्रोमोसोम के द्वारा ही जो है जेनेटिक इंफॉर्मेशन एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन पहुंचती है। ये सटन और बावरी ने बताया था, ये हमें याद है, ठीक है। तो गुणसूत्र हमेशा होते हैं न्यूक्लियस में, है ना, क्रोमोसोम, और वो ही उनमें जो जिस केमिकल की वजह से, जिस बायोमोलिक्यूल की वजह से क्रोमोसोम्स जेनेटिक इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर कर पाते हैं वो डीएनए है, ठीक। इतना आपको याद है और प्लीज इसे नोट भी कर लीजिए फिर से एक बार।
ओके, तो डीएनए आनुवंशिक पदार्थ के तौर पे जब स्थापित किया गया तो उसके पहले एक तीन उसमें प्रयोग करे गए हैं। वो तीनों प्रयोग बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इंटरेस्टिंग है। मैं पूरा एक एक करके आपसे वो डिस्कस करने वाली हूँ। तो जो पहला प्रयोग है वो है ग्रिफिथ का रूपांतरण प्रयोग, ग्रिफिथ ट्रांसफॉर्मेशन प्रिंसिपल। दूसरा है एवरी, मैक्लियोड और मैककार्टी का प्रयोग, और तीसरा है हर्शी और चेज का प्रयोग। अब इन तीनों ने क्या क्या करा है, कैसे कैसे करा है, देखते हैं। आप चाहें तो ये नोट कर लें, ठीक है। तो पहला हम लोग ग्रिफिथ्स ट्रांसफॉर्मेशन प्रिंसिपल पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें क्या है, उन्होंने किसका प्रयोग करा था, किसका उपयोग करा था, पहले ये देखते हैं। उन्होंने क्या करा कि निमोनिया कॉज करने वाला जो बैक्टीरिया था वो न्यूमोकोकस, न्यूमोकोकस बैक्टीरिया लिया, ठीक, और उसकी दो स्ट्रेन थी। स्ट्रेन बेटा देखो, जब जाति प्रजाति इन सब की बात आती है ना, उनसे आगे होते हैं स्ट्रेन या ब्रीड। जैसे मान लीजिए कि हम लोग कहते हैं ना कि कुत्ते की ये ब्रीड है, नस्ल है, तो वैसे जब माइक्रोब्स की बात आएगी तो हम स्ट्रेन वर्ड यूज करेंगे, ठीक है। तो जब हमने बात करी तो निमोनिया के जो ये था न्यूमोकोकस, उसके दो स्ट्रेन्स उन्होंने लिए, दो विभेद लिए, ठीक है। कौन सा, एक स्मूथ लिया और एक लिया रफ। तो जो स्मूथ वाले था उसकी जो मेम्ब्रेन थी, जो भित्ति थी, वो थी चिकनी भित्ति थी, इसलिए उसको स्मूथ बोला। सॉरी। और दूसरे की जो भित्ति थी वो रफ थी, है ना, तो इसलिए उसको रफ बोला, आर स्ट्रेन बोला। अब इन्होंने क्या करा, अब इन्होंने ये देखा कि अच्छा एक्सपेरिमेंट चूहे पे करा था, तो इन्होंने क्या करा कि जब चूहे के को किस ऊपर एस स्ट्रेन के बैक्टीरिया से इन्फेक्शन कराया तो चूहा मर गया, चूहा मर गया। कब? जब उसके ऊपर इन्फेक्शन किसने करा, एस स्ट्रेन में, ठीक। उसके बाद उन्होंने दूसरे एक्सपेरिमेंट में क्या करा, आर स्ट्रेन से चूहे को वो करवाया, इन्फेक्ट करवाया, तो चूहा जीवित रह गया। समझ गए आप? तो एस स्ट्रेन से कराया तो चूहा मर गया, आर स्ट्रेन से कराया तो चूहा जीवित रह गया। तो क्या ऐसा क्यों हो रहा है भाई? निमोनिया तो दोनों केस में हो रहा है, उस केस में क्यों बच रहा है? ठीक, अब और समझते हैं। इतने, इतना तक ही उनका एक्सपेरिमेंट नहीं था, आगे है। फिर उन्होंने क्या करा कि जो एस वाला था उसको हीट देख के मार दिया, अब उसकी वायरुलेंस खत्म कर दी, है ना, इन्फेक्शन करने की कैपेसिटी को डाउन कर दिया, तो चूहा रह गया जीवित।
ठीक। अब क्या करा कि जो उसको हीट किल करने के बाद जो एक उसका, आ, वो बचा था सम्मिश्रण, उसमें आर वाला ऐड कर दिया, मतलब कि आर वाला उसमें ऐड कर दी, कर दिया। हीट किल्ड एस के साथ उन्होंने आर को डाल दिया, हीट किल्ड एस के साथ उन्होंने आर को जोड़ दिया, ठीक है। हाँ, हीट किल्ड एस के साथ में उन्होंने आर वाले को जोड़ दिया, समझ गए। तो जो हीट किल्ड एस की चीज थी वो उन्होंने आर के साथ में जब जोड़ी तो देखा कि चूहा फिर मर गया, ठीक है। तो मतलब आर वाला जो एक तरीके का सस्पेंशन था या बैक्टीरिया का जो एक, अ, सॉल्यूशन, एक, अ, वो होगा ना, मतलब एक, अ, टेस्ट ट्यूब टाइप का होगा जिसमें आर, आर वाला बैक्टीरिया था, उसमें एस वाले का थोड़ा सा जो मरा हुआ स्ट्रेन का पार्ट था वो ऐड कर दिया। जब ऐड कर दिया तो देखा कि चूहा फिर मर गया। अब उनके मन में जो कंक्लूजन आया, जो बात आई, उन्होंने कहा कि ऐसा है कि कोई ऐसी चीज तो थी जो एस के पास थी, उसने आर को दे दिया और वो उसकी वजह से आर में भी परिवर्तन आ गया और आर ने जो है, जो अभी तक नहीं मार रहा था चूहे को मार गिराया, ठीक है। तो उनके माइंड में एक बात आई कि कोई ऐसी चीज जरूर है जो एस के पास है और जब वो आर को दे देता है तब आर भी जो है उतना ही हानिकारक हो जाता है और चूहे को मार डालता है, ठीक है। लेकिन उनका एक्सपेरिमेंट जो था वो इसी पॉइंट पर रुक गया। वो ये नहीं पता कर पाए कि वो कौन सा फैक्टर है, वो कौन सी चीज़ है जो एस देता है आर को और उसके बाद आर जो है वो हानिकारक हो जाता है और चूहे को मार देता है, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से वो उस कारक को नहीं ढूंढ पाए, लेकिन उनको ये जरूर समझ में आ गया कि कोई ऐसा फैक्टर है, कोई ऐसा कारक है जो कि एस स्ट्रेन दे देता है, एस को आर में परिवर्तित कर देता है और आर जो है फिर, फिर वही आर जो है, जो परिवर्तित आर है वो, वो चूहे को मार देता है, है ना बेटा, ठीक है। तो ये चीज अब आपको देखनी है नेक्स्ट स्लाइड पे। तो अच्छा, तो देखो कितना अच्छा एक्सपेरिमेंट था, शुरुआत का एक्सपेरिमेंट था, कितना, अ, उन्होंने एफर्ट दिया ये जानने के लिए कि क्या है जो ट्रांसफर हो रहा है, लेकिन इस काम को पूरा किया नेक्स्ट साइंटिस्ट ने।
तो बेटा नेक्स्ट काम आया है एवरी, मैक्लियोड और मैककार्टी का। उन्होंने क्या करा, उन्होंने बताया कि डीएनए ही अनुवांशिक पदार्थ है और ये इसको कैसे बता पाए हैं, ऐसे बता पाए हैं कि इन्होंने क्या करा कि जो उनका एक्सपेरिमेंट था ना उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करा और फिर ये जानने की कोशिश करी कि कौन सी चीज़ है, है ना, ठीक है। तो अब इन्होंने क्या बताया कि पहले उसका जो एस स्ट्रेन था उसको एक प्रोटीन पार्ट अलग किया, कार्बोहाइड्रेट पार्ट अलग किया और डीएनए पार्ट अलग किया, समझ गए? हाँ, तो जो एस स्ट्रेन था ना, एस स्ट्रेन वाला जो बैक्टीरिया था न्यूमोकोकस, न्यूमोकोकस की जो एस स्ट्रेन थी, है ना, हाँ, तो न्यूमोकोकस की जो एस स्ट्रेन थी उसका इन्होंने प्रोटीन पार्ट, कार्बोहाइड्रेट पार्ट और डीएनए पार्ट तीनों अलग-अलग कर ली, ठीक। अब उसके प्रोटीन पार्ट को इन्होंने आर स्ट्रेन के साथ जोड़ा, है ना, मतलब जैसे मान लो कि ये उनका कंटेनर है तो वहां पे उसका, तो जैसे मान लो ये कंटेनर है ना, तो वहां पे उसका प्रोटीन पार्ट था, उसमें इन्होंने आर वाले को डाल दिया। तो जब आर एस स्ट्रेन की प्रोटीन जब आर के साथ आई, मिला दिया गया, तो आर एस में नहीं परिवर्तित हुआ, कोई बदलाव नहीं आया। फिर उसी तरीके से जब इन्होंने आर का, सॉरी, एस स्ट्रेन का कार्बोहाइड्रेट आर के साथ मिला दिया तो भी कोई परिवर्तन नहीं आया, आर एस में नहीं बदला। लेकिन जब वही उन्होंने एस स्ट्रेन के साथ में आर, आर स्ट्रेन के साथ में एस स्ट्रेन का डीएनए ऐड कर दिया, जैसे ही डीएनए ऐड किया बेटा वैसे ही आर स्ट्रेन एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो गया, आर स्ट्रेन एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो गया। और तब उन्हें पता चल गया कि अच्छा डीएनए ही वो चीज थी जो एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में आती है और उसके बाद में जो है वो आर स्ट्रेन को घातक बना देती है और वो चूहे को मार देता है। ठीक है बेटा, तो डीएनए ही वो कारक है, डीएनए ही वो कारक है, वो फैक्टर है जिससे आर स्ट्रेन एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो जाती है। ठीक है, तो आप प्लीज इसे नोट करें और फिर हम लोग नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट देखते हैं।
चलो, तो अब ये जो नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट है ये फाइनल प्रूफ है किसका, कि डीएनए ही अनुवांशिक द्रव्य है। और ये दिया किसने, हर्शी चेज का एक्सपेरिमेंट है बेटा, ये हर्शी चेज का एक्सपेरिमेंट हम लोग अब कर रहे हैं, है ना, हर्शी चेज का एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। तो इसका महत्व क्या है, डीएनए अनुवांशिक द्रव्य है, फाइनली इन्होंने प्रूफ कर दिया था। देखो बेटा, प्रूफ तो, अ, मैक्लियोड लोगों ने भी कर दिया था, लेकिन जो एक फाइनल प्रूफ, एक और अच्छा प्रूफ किसने दिया, हर्शी चेज ने, ठीक है। चलो, तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने दो चीजें ली भाई, इन्होंने एक वायरस लिया, बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज वो वायरस होता है जो बैक्टीरिया को इन्फेक्शन दे देता है। सोचो, ऐसे भी वायरस है जो बैक्टीरिया को इन्फेक्शन दे रहे हैं, उनका नाम बैक्टीरियोफेज है। बहुत ज़्यादा बायोटेक्नोलॉजी में यूज होते हैं, ठीक है बेटा, याद रखना। अब उसने क्या, और दूसरा इन्होंने एक बैक्टीरिया लिया ई कोलाई, बहुत कॉमन बैक्टीरिया ई कोलाई, उन्होंने वो बैक्टीरिया लिया ई कोलाई और एक वायरस लिया जिसका नाम था बैक्टीरियोफेज, ठीक। अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने क्या करा है, इन्होंने जो डीएनए था ना, जो डीएनए था उसमें इन्होंने रेडियो एक्टिव पार्ट डाल दिया, रेडियो एक्टिव पार्ट डाल दिया, उसको रेडियो एक्टिव पी थर्टी टू बना दिया, है ना। देखो बेटा, जो डीएनए होता है, डीएनए में हमेशा फास्फोरस है और प्रोटीन में हमेशा जो है सल्फर है, है ना। तो डीएनए में हमेशा प्रो-, अ, फास्फोरस पाया जाएगा और प्रोटीन में पाया जाएगा सल्फर, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा कि जो फास्फोरस था उसको रेडियो एक्टिव बना दिया पी थर्टी टू से डाल के उसके अंदर, और जो सल्फर था उसमें बना दिया एस थर्टी फाइव डाल दिया। अब ऐसे करने से क्या हुआ कि इन दोनों को इन्होंने रेडियो एक्टिव बना दिया, ठीक। उस पे इन्होंने उसको फीड कराया बैक्टीरियोफेज को, ठीक। तो जब उसके बाद, हाँ, तो जो डीएनए था, डीएनए, अच्छा बेटा एक चीज़ है, एक बात आपको समझनी होगी कि जो ये बैक्टीरियोफेज इन्होंने क्यों लिया। बैक्टीरियोफेज एक तरीके का वायरस है, ये आपको पता है। वायरस के दो इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं, एक होता है उसका जेनेटिक मटेरियल और एक होता है उसका प्रोटीन कोड, ठीक है। तो इन्होंने प्रोटीन कोड जो थी उसमें कौन सा रेडियो एक्टिव चीज डाल दी, सल्फर डाल दिया पैंतीस, सल्फर थर्टी फाइव, ठीक। और जो उसका वो था, आ, वो जेने-, अ, मतलब कोर था, उसके अंदर इन्होंने क्या डाल दिया, सल्फर, अ, वो, अ, फास्फोरस डाल दिया 32। तो मतलब कि कोट को भी रेडियो एक्टिव कर दिया और उसका जो कोर था, बीच का था, डीएनए था, उसको भी रेडियो एक्टिव कर दिया। अब इन्होंने ये देखा कि जब उस वायरस ने बैक्टीरिया पे इन्फेक्शन किया और फिर अपने जैसे छोटे-छोटे नए वायरस बनाए, तो उन सारे वायरसेस के पास में क्या पहुँचा, फॉस्फोरस पहुँच गया, है ना बेटा। तो उनके पास में रेडियो एक्टिव फास्फोरस पाया गया। तो इसका मतलब ये हो रहा था कि रेडियो एक्टिव फास्फोरस तो डीएनए में था, इसका मतलब है कि डीएनए जो है वो एक, अ, पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी गया, किसके, यहाँ वायरस के केस में। और फिर उन्होंने लिखा है कि अच्छा, तो वो आनुवांशिक पदार्थ जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी जाता है वो डीएनए होता है। क्यों? क्योंकि उनके एक्सपेरिमेंट में जो बैक्टीरियोफेज के साथ जो चीज़ दूसरी जनरेशन तक गई थी वो डीएनए गया था। क्यों? क्योंकि डीएनए को उन्होंने रे-, रेडियो एक्टिव बना दिया था फास्फोरस की मदद से। तो फास्फोरस को चेक किया तो देखा यार फास्फोरस मिल गया, इसका मतलब यह है कि डीएनए पास हो रहा है, ठीक। अगर वहीं पे उनको रेडियो एक्टिव सल्फर मिलता है ना, तो वो ये समझते कि प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल है। लेकिन इस बात से सब कुछ क्लियर हो गया कि नहीं, अगर कोई जेनेटिक मटेरियल है तो वो डीएनए है, ठीक है। आप प्लीज नोट करें इसे, नोट हो गया ना। चलो नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। हाँ, तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं डीएनए रेप्लिकेशन। डीएनए रेप्लिकेशन क्या होता है, डीएनए प्रतिलिपिकरण क्या होता है, मैंने अभी बताया था। ये होता है डीएनए से नया डीएनए बनना या डीएनए की कॉपीज बनना, इसे क्या कहते हैं, डीएनए प्रतिलिपिकरण या डीएनए रेप्लिकेशन, ठीक है। चलो, तो इसमें कौन-कौन से एंजाइम्स इस्तेमाल होते हैं पहले हम ये देखेंगे, फिर प्रोसेस देखेंगे। ओके बेटा, ठीक है। तो हाँ, जो ये है ना एंजाइम है, टोपोआइसोमेरेज पहला एंजाइम है। ये क्या करता है, डीएनए के दोनों हेलिक्सेस को हटा देता है, जो उनके बीच में टॉर्क है ना, जो आपस में वो एक अकड़े रहते हैं, उसको हटा देता है। टोपोआइसोमेरेज दो डीएनए के दोनों कुंडलों को खोल देता है, पहली बात। हेलिकेज क्या करता है, जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है दो नाइट्रोजनस बेसिस के बीच में, वो उसको खोल देता है, ठीक, हेलिकल स्ट्रक्चर को खोल देगा। उसके बाद में डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज ये क्या करने वाला है, डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज क्या करने वाला है, ये करने वाला है मेन डीएनए की जो सिंथेसिस है, जो नए डीएनए हैं वो बनाएगा डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, ठीक है बेटा। और उसके बाद एक चौथा एंजाइम आता है, दैट इज डीएनए लाइगेज। ये क्या करता है, डीएनए के खंडों को आपस में जोड़ता है, डीएनए के खंडों को आपस में जोड़ता है। तो बेटा एक चीज आप पूछ रहे होंगे कौन से खंड, अभी बताती हूँ, लेकिन पहले इसको आप ये सारे पॉइंट्स नोट कर लीजिए।
तो आपने नोट कर लिया है ना सारे एंजाइम्स के नाम, राइट। अब हम लोग ये देखते हैं कि कैसे ये वर्क कर रहा है। देखो बेटा, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि पूरा का पूरा डीएनए एक बार में रेप्लिकेट नहीं करता है। क्यों? क्योंकि बेटा ये बहुत ही एनर्जी टेकिंग प्रोसेस है, इसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी ऑर्गेनिज्म की वेस्ट हो सकती है, इसलिए एक छोटे से पोर्शन में ही रेप्लिकेशन होगा। ठीक, जिस छोटे से पोर्शन में रेप्लिकेशन होता है उसको बोलते हैं रेप्लिकेशन फॉक। फॉक, ये फॉक की तरह जो खुल के आ रहा है ना पोर्शन, इसी को कह रहे हैं क्या? रेप्लिकेशन फॉक। ये जो चीज खुल के आई है, आप बात समझ रहे हो? हम्म, ये रेप्लिकेशन फॉक है। अच्छा, तो और डीएनए का जो रेप्लिकेशन है वो हर जगह में नहीं होता है, एक स्पेशल पॉइंट उसके लिए चाहिए होता है जिसे हम लोग कहते हैं ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन और ओआरआई। ठीक, ओआरआई का जो फुल फॉर्म है वो है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, कि डीएनए में कहाँ से रेप्लिकेशन स्टार्ट होगा। ओके बेटा, ठीक है। तो जो ओआरआई है वो पहली चीज हमें चाहिए। डीएनए के रेप्लिकेशन तब होगा जब एक हमारे पॉइंट होगा कहाँ से रेप्लिकेशन की शुरुआत की जाए, पहला पॉइंट। दूसरा हमें बना एक चाहिए होगा रेप्लिकेशन फॉक, कि किस इस समय किस पॉइंट पे रेप्लिकेशन होना है, तो वो जगह कौन सी होगी? रेप्लिकेशन फॉक। रेप्लिकेशन फॉक पे क्या है, वही वो जगह है ना जहाँ पे आप देखिए कि दोनों स्ट्रैंड खुले हुए हैं, इनके बीच की हाइड्रोजन बॉन्डिंग टूटी हुई है, तो कहीं ना कहीं टोपोआइसोमेरेज और हेलिकेज ने अपना काम किया हुआ है, है ना। ठीक है, अब उसके बाद में ते तीसरा होता है रेप्लिकेशन। पहला काम पहला होगा ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन एक बनाया जाएगा, फिर वहां पे एक रेप्लिकेशन फॉक बनेगा, और उसके बाद भाई रेप्लिकेशन फॉक पे रेप्लिकेशन का डीएनए का रेप्लिकेशन होता है। ठीक है, और उसके लिए जो एंजाइम वो यूज होता है वो होता है डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज। बट बहुत इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जो डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज है वो एक ही दिशा में काम करता है। वो कौन सी दिशा है? वो खाली फाइव डैश से थ्री डैश दिशा में काम करता है। ठीक है, तो वो सिर्फ फाइव डैश से थ्री डैश में काम करता है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि अगर हमको डीएनए पॉलीमरेज, डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज का इस्तेमाल करना है तो हम उसी दिशा में कर सकते हैं जो कि फाइव डैश से थ्री डैश को करने देगी। ठीक है, अच्छा, तो कौन सी ऐसी जगह है जहां पे फाइव डैश और थ्री डैश बनने, बनने की जरूरत है? वो वही है जो पहले जहां पे थ्री डैश था और दूसरी तरफ जहां पे फाइव डैश है, तो जहां थ्री डैश है वहां उसकी ऑपोजिट पोलैरिटी उसको फाइव डैश चाहिए कि नहीं? तो इसका मतलब ये है कि जिस स्ट्रैंड की पोलैरिटी थ्री डैश से फाइव डैश है उस तरफ ही डीएनए बन पाएगा कि नहीं भाई। ये जो, ये जो एंजाइम है ये 5 डैश से 3 डैश ही काम कर सकता है, जैसे कि 5 से 3 ही जा सकता है। तो 5 से 3 कब जाएगा? तभी जाएगा जब, जब उसके ऑपोजिट क्या होगा, 3 टू 5 होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जिस तरफ जहां पे जो डीएनए का स्ट्रैंड 3 डैश से 5 डैश है वहां पे आराम से नया डीएनए सेगमेंट बन जाएगा, ठीक, नया डीएनए सेगमेंट बन जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम दूसरी तरफ आएगी, क्योंकि दूसरी तरफ की तो पोलैरिटी 5 डैश टू 3 डैश है। अब वो कह रहा है कि यार हम तो काम करेंगे 5 टू 3, हम तो 5 टू 3 ही काम करेंगे। अब वो 5 टू 3 काम करना चाहता है और यहाँ पे 5 है तो 5 के साथ 5 थोड़ी बनेगा, 5 के साथ हमेशा 3 बनेगा। इसका मतलब होगा कि जो भी स्ट्रैंड है वो पार्ट पार्ट में बनने वाला है, ठीक। एक छोटा सा पार्ट बनेगा जो यहाँ पे 5 होगा और यहाँ पे 3 होगा। तो भाई इसकी भी इच्छा पूरी हो गई कि ये 5 से 3 आया है, और इसकी भी इच्छा पूरी हो गई कि 5 के सामने हमेशा 3 ही रहेगा। तो इस वाले जो फ्रैगमेंट्स होते हैं ये जो एक टुकड़े टुकड़ों में बन रहा है, और इसी तरफ फिर यहाँ पे एक छोटा सा टुकड़ा बनेगा जिसकी यहाँ पे पोलैरिटी 3 होगी और ऊपर जहां जहां 5 से 3 इधर छोटा टुकड़ा बन गया। तो इस तरह जो छोटे-छोटे टुकड़े बने हैं इनको ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स कहते हैं, और बाद में इनको जोड़ा जाता है। किससे जोड़ा जाएगा? अभी बात करी थी कि जोड़ने वाले एंजाइम का नाम है डीएनए लाइगेज। तो डीएनए लाइगेज की मदद से ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स को आपस में जोड़ दिया जाता है, ठीक। तो इस तरीके से इधर जो, अ, आराम से बन रहा है 5 डैश टू 3 डैश, इसको कंटिन्यूअस सिंथेसिस कहते हैं, और जो दूसरा वाला स्ट्रैंड है उधर कहते हैं डिसकंटिन्यूअस सिंथेसिस। तो अगर हम डीएनए की तरफ से बात करें, एक डीएनए की उससे बात करें, तो कहते हैं कि जो डीएनए का 3 डैश टू 5 डैश स्ट्रैंड है वहां कंटिन्यूअस सिंथेसिस होती है, लेकिन जो उसका 5 डैश से 3 डैश है वहां पे डिसकंटिन्यूअस सिंथेसिस होती है। समझ में आ गए? मुद्दा सिर्फ इतना है कि जो डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज है वो जिद करके बैठा है कि मैं बनाऊंगा तो 5 डैश टू 3 डैश बनाऊंगा। अब 5 डैश टू 3 डैश बनेगा कहाँ? जहां पे उसकी जरूरत है, तो उसकी जरूरत वहीं पे है जहां पे पहले से 3 और 5 वाला एंड मौजूद है, तो वहां पे 5 एक तरफ बन जाएगा, 3 बन जाएगा, तो कंप्लीट हो जाएगा। तो वो हो गया कंटिन्यूअस स्ट्रैंड, है ना। लेकिन डिसकंटिन्यूअस स्ट्रैंड में जिद वही डीएनए पॉलीमरेज की कि नहीं बनाऊंगा तो 5 डैश टू 3 डैश बनाऊंगा। तो वो क्या करता है, छोटे-छोटे फ्रैगमेंट्स बनाता है, फिर उनको डीएनए लाइगेज से जुड़वा देता है और इस तरीके से डीएनए का रेप्लिकेशन कंप्लीट हो जाता है। ठीक है बेटा, I hope it's clear and please note it down.
अच्छा, तो बेटा अभी एक चीज़ हम लोग देख रहे थे कि जो डीएनए का एक समय में एक ही स्ट्रैंड जो है वो रेप्लिकेट हुआ है और फिर उसके बाद जो दूसरा है वो डिसकंटिन्यूअसली हुआ है। तो जो नया पेरेंट आता है तो बेटा उसके पास जो नया ऑफस्प्रिंग आता है उसके पास जो होता है वो एक स्ट्रैंड होता है पुराने वाले का और एक होता है नया। ठीक है, जितना भी नया डीएनए बनेगा उसके अंदर एक स्ट्रैंड पुराना होगा और एक स्ट्रैंड होगा नया, जैसे कि हमने इस डायग्राम में देखा था। हाँ, ये देखिए, इस डायग्राम में ये चीज़ दिखाने की कोशिश करी गई है कि डीएनए के अर्ध संरक्षी प्रतितीय प्रकृतियन, इसका मतलब ये है कि जो ये डीएनए थे, देखो बेटा इसमें ये पूरा ये डीएनए चल रहा था, यहाँ पे आके ये खुला और इसका जो नया स्ट्रैंड है तो एक एक दोनों के साथ एक नया नया स्ट्रैंड बन रहा है ना, तो इसे कहते हैं सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन। मतलब कि जब रेप्लिकेशन होने के बाद जो डीएनए बनेगा उसका एक स्ट्रैंड पुराना होगा और एक नया होगा, इसे कहते हैं semi conservative replication of DNA. ठीक है बेटा, semi conservative replication of DNA का मतलब ये है कि जब भी डीएनए का रेप्लिकेशन होगा तो जो नया डीएनए बन के आएगा उसमें एक स्ट्रैंड पुराने डीएनए का होगा और एक दूसरा नया उसके साथ स्ट्रैंड होगा। ठीक है, समझ में आया? ठीक, तो इसके लिए एक एक्सपेरिमेंट करा था इन्होंने। ये एक्सपेरिमेंट है मेसेल्सन और स्टैल का एक्सपेरिमेंट है। इस एक्सपेरिमेंट में इन्होंने semi conservative replication of DNA की स्टडी करी है। तो बेटा एक आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ नज़र आएगी Biology में कि जब भी उन्हें किसी चीज़ को चेक करना होता है कि कौन सी चीज़ कहीं गई ना, तो हमेशा उसके साथ रेडियो एक्टिविटी का प्रयोग करते हैं, है ना। तो यहाँ भी इन्होंने क्या करा कि जो नाइट्रोजन था, है ना, नाइट्रोजन के साथ उन्होंने, अच्छा नाइट्रोजन बेसिस तो होते ही हैं डीएनए में, है ना, बेसिस तो होंगे डीएनए में, तो वहां पे जो नाइट्रोजन एन फिफ्टीन लगा दी, रेडियो एक्टिव नाइट्रोजन लगा दी, रेडियो एक्टिव नाइट्रोजन का इस्तेमाल किया। अब उसके बाद क्या करा कि जब उस जो पहली पीढ़ी आई तो उन्होंने देखा कि उसमें जो 20 मिनट में ही पहली पीढ़ी यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है बेटा, तो जो इसमें एक जो स्ट्रैंड था वो था रेडियो एक्टिव नाइट्रोजन का, मतलब कि नाइट्रोजन फिफ्टीन, 15 का, और बाकी जो आधा उसका कंटेंट था वो था नाइट्रोजन 14। मतलब कहने का कि आधी चीज नई बनी है, आधी चीज पुरानी आई, इजंट इट? ठीक है बेटा। अब उसके बाद में फिर उसके बाद हाँ क्या करा है, फिर दोबारा जब रेप्लिकेशन कराया तो रेप्लिकेशन करने के बाद दोबारा क्या हुआ कि भाई ग्रीन वाले का भी तो अपना पार्ट बन जाएगा, ग्रीन वाले का नया पार्ट बनेगा, समझ रहे हो आप। तो ये अब 14 वाले के साथ एक 14 वाले वाला स्ट्रैंड बन गया, तो ये हो गया, ये हम लोगों को नाइट्रोजन 14 का एक स्ट्रैंड प्राप्त हो गया, और एक जो है हमें फिर से ऐसा मिक्स्ड स्ट्रैंड मिला जिसमें जो है एक 14 और एक 15 का था, है ना, समझ रहे हो। जब 14 और 15 को पहली बार मिलाया गया तो एक 14 का मिला, एक 15 का मिला, इतनी बात क्लियर है। उसके बाद जब दोबारा से एक्सपेरिमेंट कराया गया तो 14 ने अपने साथ क्या बनाया, 14 अलग हो गया, 15 अलग हो गया, ठीक है। तो 14 ने अपने साथ क्या बनाया, एक नया 14 बना लिया, ठीक, जैसा कि ये दिख रहा है। और जो 15 था, क्योंकि बेटा वो 15 तो बाहर से डाला गया था ना, वो अंदर तो था नहीं, तो उसके साथ जो नया स्ट्रैंड बनेगा वो फिर 14 का ही बनेगा, क्योंकि जो उसके पास जो लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास जो नाइट्रोजन है वो तो नाइट्रोजन 14 है ना, तो रेडियो एक्टिव नाइट्रोजन ऐसे कह जो हम पहले डाल दिए थे वो धीरे धीरे जाके कम होने लगी। क्यों? क्योंकि जो हमारा नया स्ट्रैंड था वो नाइट्रोजन 14 से बन रहा था, ठीक। तो इसके बाद हमने ये देखा कि जब पहले हमने ये रेडियो एक्टिव ही स्ट्रैंड लिया था तो सारा जो नाइट्रोजन था वो सारा रेडियो एक्टिव था, ठीक। उसके बाद जब हमने उसको एक पहली बार रेप्लिकेट कराया तो उसके बाद आधा आधा बना, और जैसे जैसे हमारी नंबर ऑफ जनरेशंस बढ़ती बढ़ती चली जा रही हैं तो हम देख रहे हैं, क्योंकि रेडियो एक्टिव तो हम बाहर से वो तो हम डाल नहीं रहे हैं ना, तो जितना था उतना ही रहेगा, लेकिन जो नाइट्रोजन 14 है वो बढ़ता चला जाएगा, ठीक। तो ये शो करता है कि सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन है डीएनए का, मतलब आधा पार्ट वही है और आधा नया इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है बेटा। तो ये इसको प्रूव किया था मेसेल्सन और स्टैल ने अपने एक्सपेरिमेंट से। आप प्लीज इसे नोट कर लें, ठीक। अब हम बात करते हैं ट्रांसक्रिप्शन की। तो ट्रांसक्रिप्शन क्या प्रोसेस है, कैसे होता है, ये हम लोगों को डिटेल में देखना है, ठीक है बेटा। तो ट्रांसक्रिप्शन का मतलब देखो, अभी हमने ये बताया कि डीएनए से आरएनए बनना, यही तो होता है ना ट्रांसक्रिप्शन। अभी जो हम लोगों ने पढ़ा, अनुलेखन या ट्रांसक्रिप्शन का मतलब क्या है, डीएनए से आरएनए बनना, ठीक। तो डीएनए से आरएनए, एक न्यूक्लिक एसिड से दूसरा न्यूक्लिक एसिड बनना, राइट। तो अब इसमें जो है, जो डीएनए है वो अगर हम इसको फिर से लिखें तो यही कहेंगे अनुवांशिक सूचना को आरएनए के माध्यम से प्रकट करेगा, है ना। तो डीएनए के द्वारा दी गई अनुवांशिक सूचना को अगर आरएनए प्रतिलिपर, प्रतिलिपिकरण करता है तो इस प्रक्रिया को कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। ठीक, तो डीएनए ने जो इंफॉर्मेशन दी है उसको जब आरएनए ट्रांसक्राइब करता है तो इसी को कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन या अनुलेखन। ठीक है बेटा, अनुलेखन। अब ये जो अनुलेखन की जो यूनिट है, तो वो देखो बेटा, हर एक चीज में जब भी हम किसी भी चीज की बात करते हैं तो पहले हमें उसके लिए कोई ऑर्गेनाइज्ड वे चाहिए, कोई ऑर्गेनाइज्ड यूनिट्स चाहिए। ठीक है, तो जो भी ट्रांसक्रिप ट्रांसक्रिप्शन की जो यूनिट है, ट्रांसक्रिप्शन की एक नॉर्मल ट्रांसक्रिप्शन की जो यूनिट पाई जाती है लिविंग ऑर्गेनिज्म में, उसकी तीन इकाइयां होती हैं, तीन भाग होते हैं। कौन सी? प्रमोटर, दूसरी स्ट्रक्चरल जीन, तीसरी है टर्मिनेटर। तो तीन पार्ट है, प्रमोटर, प्रमोटर शुरू करने वाला, टर्मिनेटर खत्म करने वाला, ठीक है, और स्ट्रक्चरल बनाने वाला। इससे आप इनके नाम से इनका काम याद कर सकते हैं। तो उन्नायनक, उन्नायक जो कि प्रमोट करेगा, संरचनात्मक जो कि स्ट्रक्चर बनाएगा, और समापक जो कि टर्मिनेट करेगा। ठीक है, और उसके बाद जो आरएनए बनेगा वो कोशिका द्रव्य में चला जाएगा। तो इन तीनों स्टेप्स के बाद में जो हमारे आरएनए बनेगा वो हमारे साइटोप्लाज्म में चला जाएगा। मतलब डीएनए से आरएनए बना, आरएन आरएनए चला गया कूद के साइटोप्लाज्म में। ठीक है बेटा, चलो तो अब इसको समझने के लिए हम पहले इसके डायग्राम पे आते हैं। ठीक, इसकी भी जो दिशा होगी वो हमेशा फाइव डैश से थ्री डैश होगी। इसकी भी जो दिशा होगी, ट्रांसक्रिप्शन की जो दिशा होती है वो हमेशा फाइव डैश से थ्री डैश होगी। ओके, तो इसी के लिए जब आरएनए बनना है तो कौन सा डीएनए का स्ट्रैंड यूज होगा? वही यूज होगा, three dash to five dash. ठीक है, तो उन्नायक प्रमोटर एक तरफ, दूसरी तरफ टर्मिनेटर समापक, और इसके बीच में जो है वो है संरचनात्मक जीन। तो यहां से आरंभ होगा, प्रमोटर से आरंभ होगा और समापक से खत्म होगा। इतनी बात क्लियर है? आप इस डायग्राम को प्लीज नोट करिए और बेसिक कॉन्सेप्ट इसी पे है। ठीक है, तो होता क्या है, पहले क्या होता है कि प्रमोटर में आरएनए पॉलीमरेज पहुंचता है और सिग्मा फैक्टर के साथ। ठीक है, तो ये देखो, अब हमने कौन सा एंजाइम यूज करा है? आरएनए पॉलीमरेज, क्योंकि क्या बनना है? आरएनए बनना है। ठीक है, तो एंजाइम इसमें यूज है दूसरे कलर से लिखती हूँ, आरएनए पॉलीमरेज क्या बनाएगा? आरएनए बनाएगा, क्योंकि अब हमें डीएनए से आरएनए बनाना है। तो क्या करता है कि जो प्रमोटर वाला जो रीजन है, प्रमोटर वाला जो रीजन है बेटा, यहाँ पे पहुँचता है कौन? आरएनए पॉलीमरेज। ठीक है, प्रमोटर तक पहुँचता है आरएनए पॉलीमरेज, और किसके साथ? सिग्मा फैक्टर के साथ। एक स्पेशल फैक्टर है जहाँ से स्टार्ट होता है, उसको हम सिग्मा फैक्टर कहते हैं। तो उस सिग्मा फैक्टर के साथ आरएनए पॉलीमरेज कहाँ पहुँच जाता है? प्रमोटर के पास। ठीक है, क्योंकि फिर उसके बाद अनुलेखन शुरू हो जाता है और इस तरीके से जो ट्रांसक्रिप्शन है वो स्टार्ट हो जाता है। ठीक है बेटा, तो ये हमारी स्टेप हो गई प्रारंभन की। उसके बाद बात हुई दीर्घीकरण की। तो दीर्घीकरण या इलोंगेशन की जो स्टेप होती है, ये तीनों स्टेप्स हैं बेटा, इनको आप बहुत ध्यान से याद रखना, प्रारंभन, दीर्घीकरण और समापन। तो दीर्घीकरण में क्या रहता है कि जो ये आरएनए पॉलीमरेज है, ये आरएनए बनाना शुरू कर देता है। ठीक है, पॉलीमरेज जो ये स्ट्रक्चरल जीन के पास जाता है और आरएनए सिंथेसिस शुरू कर देता है। अब ये स्ट्रक्चरल जीन के पास गया और इसने जो है आरएनए सिंथेसिस शुरू कर दी, है ना। पॉलीमरेज कहाँ जाएगा? स्ट्रक्चरल जीन के पास जाएगा और क्या शुरू करेगा? आरएनए सिंथेसिस शुरू कर देगा। ठीक है, लेकिन ये दोनों तरफ डीएनए और आरएनए से जुड़ा रहता है, ये पूरे तरीके से अपने आप को अलग नहीं करता। जो नया स्ट्रैंड ये बन रहा है ये अपने आप को अलग नहीं करेगा, ये इससे जोड़े रहेगा। ठीक, टर्मिनेटर तक पहुँच जाएगा और फिर उसके बाद जब इस ये बनते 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 जब टर्मिनेटर पे पहुँच जाता है तब ये चीज स्टॉप हो जाती है, है ना। तो अब ये जो आरएनए पॉलीमरेज है वो अलग हो गया, आरएचओ रो फैक्टर जो है वो अलग हो गया। एक्चुअली इसको रो फैक्टर कहते हैं, रो फैक्टर। ठीक है, तो रो फैक्टर अलग हो गया और उसके बाद में हम ये देखते हैं कि हमारा जो बना हुआ नया आरएनए था वो अलग हो गया। ठीक है बेटा, तो एक बार फिर से मैं रिपीट करती हूँ ताकि आपको याद हो जाए। प्रारंभन कैसे होगा, स्टार्टिंग कैसे होगी, इनिशिएशन कैसे होगा कि जो आरएनए पॉलीमरेज है वो रो फैक्टर के साथ आके और किससे जुड़ जाएगा, प्रमोटर से जुड़ जाएगा। ठीक, प्रमोटर से जुड़ने का मतलब ये है प्रोसेस स्टार्ट कर दो, ठीक। उसके बाद क्या आएगा कि धीरे से वो फिर आगे बढ़ते स्ट्रक्चरल जीन पे जाता है। स्ट्रक्चरल जीन का मतलब ही है कि वहां पे स्ट्रक्चर बनेगा, तब आरएनए बनना शुरू हो जाता है। आरएनए बनता तो है नया, लेकिन अभी वो जुड़ा रहेगा डीएनए से, ठीक। फिर जब हम समापन की तरफ आएंगे तब जाके जो हमारा नया आरएनए स्ट्रैंड है वो बन के अलग हो जाएगा। और फिर क्या होगा कि जो रो फैक्टर हैं और जो आरएनए पॉलीमरेज हैं, क्योंकि वो एक कैटलिस्ट का काम कर रहे हैं, तो वो अपना फ्री हो जाएंगे, ठीक। तो इस तरीके से वो आया, उसने स्टार्ट करा प्रोसेस को, अपना आरएनए स्ट्रैंड बना लिए आरएनए पॉलीमरेज की मदद से, और प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद इसको चेन को बंद कर दिया टर्मिनेटर की हेल्प से, और नया आरएनए जो था वो कहाँ चला गया? कोशिका द्रव्य में। ये चला गया कोशिका द्रव्य में, साइटोप्लाज्म में। इतनी बात क्लियर हो गई आपको? ठीक है, चलो अब नेक्स्ट टॉपिक मैं देखूंगी, बट पहले आप इसको नोट करें। हाँ, तो अब जेनेटिक कोडॉन हम लोगों को पढ़ना है। जेनेटिक कोड क्या होता है? देखो बेटा, हमने ये बना लिया कि डीएनए से बन गया है क्या? आरएनए, है ना। अब आरएनए से बनी है प्रोटीन, तो कैसे आरएनए से प्रोटीन बनेगा? मतलब एक बायोमोलिक्यूल से दूसरा बायोमोलिक्यूल बनना है तो कैसे बनेगा? तो उसके लिए क्या करा गया कि जो हमारे ये जो हमारे पास जो न्यू वो थे, हमारे नाइट्रोजनस बेसिस थे, जो बेसिस थे, कौन से बेसिस थे? एडेनिन, यूरासिल, ग्वानिन और साइटोसिन, है ना बेटा। अब आपने एक चीज नोटिस करी कि हमने यहाँ पे यूरासिल लिखा है। क्यों यूरासिल लिखा है? क्योंकि ये डीएनए से हम आरएनए बना चुके हैं, तो थायमिन की जगह अब कौन से बेसिस यूज हो रहे हैं? यूरासिल यूज हो रहा है, राइट। तो ये सब मिलके 64 कोडॉन बनाएंगे, तो इनका जो कॉम्बिनेशन होगा इन न्यूक्लियोटाइड्स का, वो कोडॉन बनाएगा, और वो कोडॉन जो है वो वो ही प्रोटीन में चेंज होगा। तो जिस कोडॉन में जो जो न्यूक्लिक एसिड्स होंगे उसी के करस्पॉन्डिंग प्रोटीन बनती है। तो जेनेटिक कोड एक कॉम्बिनेशन है किसका? नाइट्रोजनस बेसिस का, जो ये जिस जिसको ट्रांसलेट करने पे हमें प्रोटीन प्राप्त हो जाती है। आरएनए से अब प्रोटीन बनाना है ना, तो एक कोडिंग है, एक कोड है जिससे ये पता चलता है कि कौन सी प्रोटीन बननी है, ठीक। तो उस कोड को कहते हैं जेनेटिक कोड। अब वो कोड बना किससे? वो तीन तीन अक्षरों से बना है। वो तीन तीन अक्षर किस चीज को डिनोट कर रहे हैं? वो तीन न्यूक्लियोटाइड को डिनोट कर रहे हैं, ठीक। और वो और टोटल हमारे पास चार न्यूक्लियोटाइड है ना, क्योंकि आरएनए की बात हो रही है, तो एडेनिन, यूरासिल और ग्वानिन और साइटोसिन, चार यूरासिल हैं, सॉरी चार न्यूक्लियोटाइड हैं, तो उनको मिलके चौसठ कॉम्बिनेशन ऑफ, अ, वो बन सकते हैं कोडॉन। तो हर कोडॉन एक अलग प्रोटीन बनाता है, ठीक। तो जेनेटिक कोडॉन का मतलब है, जेनेटिक कोड का मतलब है कि वो ग्रुप ऑफ कोड्स है ना, वो 64 कोड जिससे कि पूरी जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है सबके एमिनो एसिड्स बनाए जा सके, और एमिनो एसिड मिलके क्या बना लेगा, प्रोटीन बना लेगा, ठीक है। तो ड-, जब हमें आरएनए से प्रोटीन बनाना होता है तो हमें जेनेटिक कोड की आवश्यकता पड़ती है। जेनेटिक कोड ही हमें ये बताता है कि किस आरएनए से कौन सी प्रोटीन बनेगी, ठीक है बेटा, ठीक। तो इसकी खोज एक हिंदुस्तानी वैज्ञानिक ने करी थी, बहुत ही शानदार खोज, हरगोविंद खुराना जी की खोज थी, और इंडिया में नहीं रहे लेकिन काम बहुत अच्छा किया, और नीरेनबर्ग उनके साथ में उन्होंने भी हेल्प करी। अच्छा, तो हमारे पास तीन नाइट्रोजनस बेसिस हैं जिनसे मिलके बने हैं, जो हर एक कोड होता है, एक कोड में होते हैं तीन नाइट्रोजनस बेसिस, ठीक, तीन नाइट्रोजन क्षार से मिलके बने हैं, और ये सब मिलके ये किसकी कोड करेंगे, ये कोड करेंगे एक एमिनो एसिड की, और एमिनो एसिड की चेन क्या कहलाती है, एमिनो एसिड, एमिनो एसिड, और एमिनो एसिड का जो चेन होती है वही तो है प्रोटीन, है ना बेटा, ठीक है। तो इसका, अ, जो है देखो बेटा, जब भी कभी भी कोडिंग स्टार्ट होगी, कि कोई भी जो प्रोसेस Biology में हो रहा है मॉलिक्यूलर लेवल पे, वो हमेशा नहीं चलता है, जब उसकी ज़रूरत होगी तभी चलेगा, क्योंकि बहुत ही एनर्जी टेकिंग ये सारे प्रोसेसेस होते हैं, है ना बेटा। तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें यही हो रहा है कि सबसे पहले तो वो कब कोई भी प्रोटीन सिंथेसिस स्टार्ट होनी है तो सबसे पहले एक कोड आएगा। वो कोड तीन, अ, वो कोड जो है दो कोड हो सकते हैं जिनसे ये पता चलेगा कि अब प्रोटीन सिंथेसिस शुरू करनी है। तो कौन से वो दो कोड है, या तो वो ए यू जी आएगा, दूसरा या तो जी यू जी आएगा। अगर किसी चेन की शुरुआत में ए यू जी या जी यू जी आ रहे हैं तो मैसेज क्लियर है कि भाई शुरू करो इसका ट्रांसलेशन, ठीक है। और ए यू जी, अ, और जी यू जी, राइट, इतना पहले आप समझो। दूसरी बात यह है कि जब ये चीज़ बंद होनी होती है, समापन होना होता है, तो एक दूसरे तरीके का कोडॉन होता है। तो समापन के लिए अलग कोड है जिन्हें हम स्टॉप कोडॉन कहते हैं, और वो कौन से हैं, यू ए ए, यू जी ए और यू ए जी, ये तीनों स्टॉप कोडॉन है। तो स्टॉप कोडॉन और इनिशिएशन कोडॉन, इनके नाम आपको पता होने चाहिए। और ये जो जेनेटिक कोड है ये सार्वभौमिक है, मतलब सारे यूनिवर्सल है, मतलब कि सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म में ये कोड जो है वो एप्लीकेबल है। आपको इतनी बात समझ में आई है तो आप प्लीज इसे नोट करें।
तो अभी तक हम लोगों ने देख लिया डीएनए रेप्लिकेशन, डीएनए से डीएनए बनना, डीएनए ट्रांसक्रिप्शन, डीएनए से आरएनए बनना। अब बनाना है आरएनए से प्रोटीन, ठीक है। तो आरएनए से प्रोटीन बनाने का जो प्रोसेस है उसे कहते हैं ट्रांसलेशन। और इसको, इसके लिए आपको एक चीज़ समझनी होगी कि हमारे ट्रांसक्रिप्शन में एमआरएनए का एक स्ट्रैंड बन चुका था, ठीक है। तो जो बैक्टीरिया होते हैं उसमें जो एमआरएनए का स्ट्रैंड है वो पूरी तरह फंक्शनल होता है, सीधा का सीधा प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाता है या ट्रांसलेट हो जाता है, राइट। लेकिन जो यूकैरियोट्स हैं उनका जो भी एमआरएनए है उसमें दो भाग होते हैं, एक कोडिंग होता है, एक नॉन कोडिंग होता है। तो जो कोडिंग भाग है ना सिर्फ वो उसी से बनेगी प्रोटीन। तो क्या करेंगे पहले कि जो नॉन कोडिंग भाग है उसको काट के निकाल देंगे। तो ये कह, ये होता है आरएनए स्प्लाइसिंग। इस पूरी प्रक्रिया को कहते हैं आरएनए स्प्लाइसिंग, ठीक है। ये किस में होगी? यूकैरियोट्स में होगी। उससे क्या करा जाएगा, जो कोडिंग भाग है एक्सॉन, कोडिंग भाग का नाम है एक्सॉन, एक्सॉन को जो है जोड़ लिया जाता है, सारे एक्सॉन एक साथ जोड़ लिए जाते हैं और उनके बीच का इंट्रॉन निकाल दिया जाता है, ठीक है। तो नॉन कोडिंग भाग को हटा के, नॉन कोडिंग भाग को हटा के उसके बाद एक्सॉन को आपस में जोड़ दिया जाता है और नॉन कोडिंग भाग को हटाने को कहते हैं आरएनए स्प्लाइसिंग, है ना। एमआरएनए को जगह जगह काट के नॉन कोडिंग पार्ट को हटा दिया जाता है, जो बाकी बचता है कोडिंग पार्ट एक्सॉन, उसको आपस में जोड़ दिया जाता है, राइट। अच्छा, अब एक चीज आपको देखना है कि जो एमआरएनए है वो कोडॉन उसमें रहते हैं, है ना। जो एमआरएनए है जब उसको प्रोटीन बनाना है तो वो तीन तीन बेस पेयर्स का एक कोडॉन बनाता है, जीन कोडॉन जो हम लोगों ने पढ़ा है। तो वो जो कोडॉन है उसी से किस में क्या बनेगा, एमिनो एसिड बनेगा, राइट। तो ये जो प्रक्रिया है जिसमें कि एमिनो एसिड बनते हैं या से पॉलीपेप्टाइड चेन बन रही है, दिस इज ट्रांसलेशन, राइट। तो जो इसमें क्या होता है कि जो एमआरएनए होता है, एमआरएनए के दोनों तरफ जो है राइबोसोम की एक एक यूनिट आके लग जाती है। जैसे ये एमआरएनए है ना, ये देखिए five dash to three dash, इस पे राइबोसोम की एक यूनिट ये छोटी वाली, ये ऊपर बड़ी वाली यूनिट आके लग गई, क्योंकि प्रोटीन सिंथेसिस हमेशा राइबोसोम में होती है, तो अगर प्रोटीन सिंथेसिस होनी है तो राइबोसोम को आना है, राइट। अब बाकी की स्टेप्स क्या है ये देखते हैं। हाँ, तो देखो कि जितना भी एमिनो एसिड है, हर एमिनो एसिड एक स्पेशल, एक स्पेशल, हर एमिनो एसिड एक स्पेशल टीआरएनए से जुड़ेगा, ठीक है। हर एमिनो एसिड के लिए एक स्पेशल टीआरएनए होता है। इस बात को आप ऐसे समझो, एक स्पेसिफिक टीआरएनए होता है फॉर एवरी एमिनो एसिड। हर एमिनो एसिड के लिए, हर एमिनो अम्ल के लिए एक स्पेशल टीआरएनए होता है, ठीक है। तो जो टीआरएनए होता है वो क्या करता है कि वो उसके दो शाखाएं होती हैं, दो भाग होते हैं, दो काम होते हैं, दो हाथ होते हैं। एक हाथ से वो पकड़ता है एक एमिनो एसिड को और दूसरे से वो जुड़ता है एमआरएनए से, समझ रहे हो? और एमआरएनए के जो एंटीकोडॉन से वो जुड़ता है, वहां पे बनाता है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और जिसकी मदद से वो करता है ट्रांसलेशन में मदद, ठीक। अच्छा, उसके बाद ट्रांसलेशन होता एग्जैक्टली कहाँ पे है? राइबोसोम में होता है, जहां पे एमआरएनए आपस में जुड़ते हैं, एमआरएनए जुड़ते रहते हैं और एमिनो एसिड बनते रहते हैं, ठीक है। तो ये पूरी प्रक्रिया आपको समझ में आ गई है। ओके, तो अब एक नए टॉपिक के साथ हम लोग आ रहे हैं, दैट इज लैक ऑपरॉन। बेटा एक चीज़ आपको समझनी होगी कि जो भी जीन्स हैं, जितने भी जीन्स किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर होते हैं, वो हमेशा हर जीन को अभिव्यक्त नहीं करते हैं, उसी जीन को अभिव्यक्त करते हैं जिसकी उन्हें आवश्यकता होती है। क्यों? क्योंकि ये एनर्जी टेकिंग प्रोसेस है। ओके, तो हम अब जिस जीन के बारे में बात कर रहे हैं, हम इसी तरीके का एक मॉडल स्टडी करने वाले हैं जिसका नाम है लैक ऑपरॉन। इसका मतलब है कि जो लैक्टोज शुगर होती है उसको यूज़ करने के जो जीन्स हैं, उसको यूज़ करने के लिए जो पूरा प्रोसेस है वो कब चालू होगा? वो तभी चालू होगा जब वो उस, जब उस ऑर्गेनिज्म के पास में लैक्टोज शुगर पहुंचेगी, है ना बेटा। तो जब उस ऑर्गेनिज्म के पास में या किसी भी बैक्टीरिया के पास में जब कोई स्पेशल चीज़ पहुंचती है तभी वो उसके ऊपर प्रोसेस स्टार्ट करता है। तो जब तक वो उसके पास वो चीज़ नहीं है तब सेल में क्या हो रहा है, और जब वो चीज़ पहुंची तब सेल में क्या हो रहा है, यही हम लैक ऑपरॉन को में पढ़ते हैं, ठीक है बेटा। तो लैक ऑपरॉन या ऑपरॉन ये एक तरीके का एक मैकेनिज्म है, कैसे जीन अपने आप को अभिव्यक्त करने से रोकती है या अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता पाती है, कब जीन अपने आप को एक्सप्रेस करेगी, कब नहीं करेगी, कैसे करेगी, ये चीज़ देखना है हम लोगों को, ठीक है। तो वो कब होगी, कैसे होगी, इसको हम लैक ऑपरॉन की हेल्प से देख रहे हैं। मतलब लैक मतलब लैक्टोज, लैक्टोज शुगर की ऑपरॉन या इसका कैसे मेथड, इसका कैसे चलता है ऑपरेशन कह लो आप, ऑपरॉन। तो ये ऑपरॉन देखो बैक्टीरिया क्योंकि प्रिमिटिव है तो उनकी स्टडी करना इजी है, तो उनमें हमने ये देखा कि बहुत सारे ऑपरॉन चलते हैं, मतलब कि डिपेंडिंग ऑन कि कौन सा सबस्ट्रेट उन्होंने खाया है, क्या चीज़ उनको मिली है, किस पे उन्हें वर्क करना है, उसके हिसाब से वो अपने जो उसका प्रोसेसिंग है उस फूड की, उसके हिसाब से वो उन जीन्स को एक्टिवेट करते हैं और ज़रूरत नहीं होती तो बंद करते हैं, ठीक है बेटा। तो कैसे लैक ऑपरॉन, लैक्टोज वाला जो पूरा सिस्टम है वो बैक्टीरिया के अंदर चलता है, ये हम लैक ऑपरॉन में देख रहे हैं। और एक बात फिर याद कर लीजिए कि हर समय ये सारे सिस्टम इसलिए नहीं चलते because they are very energy taking, बहुत एनर्जी लगती है इसमें, ठीक है बेटा। तो इसको समझने के लिए पहले हम ये देखते हैं कि भाई बैक्टीरिया में ऑपरॉन्स चलते हैं, जैसे लैक ऑपरॉन है वो लैक्टोज की एसिमिलेशन या लैक्टोज का यूटिलाइजेशन कैसे करना है बैक्टीरिया को, ये बताता है।
तो ये कहना चाह रहा है कि जो किसी भी संरचनात्मक जीन के या स्ट्रक्चरल जीन को मुख्य आरएनए है ना, कोई भी स्ट्रक्चरल जीन जो कंट्रोल होती है, रेगुलेट होती है, वो दो तरीके के जीन से होती है। कौन से जीन? जिन्हें हम रेगुलेटरी और प्रमोटर जीन कहते हैं, ठीक। तो लैक ऑपरॉन क्या है कि लैक ऑपरॉन एक तरीके का पॉलीसिस्ट्रॉनिक स्ट्रक्चरल जीन है और जो कि एक सामान्य प्रमोटर और रेगुलेटर से जनरेट होता है। बेटा अभी हमने पिछले डायग्राम में एक चीज़ नोटिस करी थी कि स्ट्रक्चरल जीन के एक तरफ होता है प्रमोटर और दूसरी तरफ होता है टर्मिनेटर, तो कहीं ना कहीं एक शुरू करेगा एक बंद करेगा। इतनी बात क्लियर है। बीच में स्ट्रक्चरल जीन होता है वो काम करता है। तो लैक ऑपरॉन के केस में भी ऐसे ही है कि बीच में स्ट्रक्चरल जीन है, उसके एक तरफ प्रमोटर है, दूसरी तरफ रेगुलेटर है। रेगुलेटर का मतलब होता है बेटा कंट्रोल करने वाला, तो एक तरीके से रोकने वाला, है ना बेटा। तो अब इस चीज को समझना है कि कैसे ये काम कर रहा है। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आप समझ जाओगे तो कभी नहीं भूलोगे, ठीक है बेटा। चलो आप इसे प्लीज नोट कर लो बेटा। हाँ, तो जो आ, एक चीज देखना है, जो लैक ऑपरॉन है उसमें क्या है कि रेगुलेटरी जीन है, रेगुलेटरी जीन रेगुलेट करने वाला, रोकने वाला, उसका नाम क्या है? आई है, ठीक है। रेगुलेट करने वाले जीन का नाम क्या है? आई, ठीक। साथ में तीन स्ट्रक्चरल जीन है जिनका नाम क्या है? Z Y A, Z Y A, तीन स्ट्रक्चरल जीन है। तो जो आई है वो रिप्रेसर है, वो रोकने वाला काम कर रहा है। बाकी तीन क्या कर रहे हैं? जेड बनाता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, वाई बनाता है परमीज और ए बनाता है ट्रांस एसिटाइलेज। ये तीनों किसके यूज काम आएंगे? लैक्टोज के मेटाबॉलिज्म में, मतलब कि लैक्टोज शुगर को ब्रेक करके एनर्जी निकालने में अगर इन तीनों का काम है तो इन तीनों एंजाइम्स का काम है, ठीक है। आ, देखो ये जो है बीटा गैलेक्टोसाइडेज सेल में इसकी परमीएज का मतलब होता है परमिएबल बना देना, सेल मेम्ब्रेन को परमिएबल बना देना ताकि उसके अंदर दूसरे मॉलिक्यूल्स आ सके। तो परमीएज सेल मेम्ब्रेन को परमिएबल बना देती, क्यों? क्योंकि बीटा गैलेक्टोसाइडेज आ सके, ठीक है। देखो कितना इन लोगों का आपस में कोऑर्डिनेशन अच्छा है, राइट। तो अब जब आज तो जो नॉर्मल सिचुएशन है उसमें क्या रहता है कि रिप्रेसर काम करता है, मतलब कि पूरा सिस्टम ठप है, ठीक। लेकिन जैसे ही उस बैक्टीरिया को लैक्टोज सॉल्यूशन में रखा गया, इट मीन्स कि बैक्टीरिया ने लैक्टोज खा लिया। जब उसने खा लिया उस सेल ने, तो जो परमिएज होती है ना, परमिएज पर ये जो इस जो इसकी परमिएज एंजाइम है, ये परमिएज एक्टिव हो जाता है और उसकी सेल मेम्ब्रेन परमिएबल होने लगती और ऑपरॉन चल पड़ता है। ठीक है बेटा, तो कैसे होगा? Lactose is the inducer, lactose inducer है, मतलब कि प्रोसेस को स्टार्ट कौन कर रहा है? लैक्टोज स्टार्ट कर रहा है। तो लैक्टोज के लिए हमने कौन सा वर्ड यूज करा? इंड्यूसर। इंड्यूसर। तो लैक्टोज है इंड्यूसर की तरह काम शुरू करता है। इसके डबल फंक्शन है, पहले तो ये सबस्ट्रेट है, किससे? बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम इस पे वर्क करेगा लैक्टोज पे। दूसरा, यही स्विच ऑन एंड ऑफ करता है, है ना, ऑन एंड ऑफ। इसका मतलब यह है कि अगर बैक्टीरिया लैक्टोज पे फीड कर रही है तभी उसके अंदर लैक ऑपरॉन चलेगा। लैक ऑपरॉन का काम क्या होता है कि बीटा गैलेक्टोसाइडेज की मदद से लैक्टोज को ब्रेक करके एनर्जी ले लेना। ठीक, तो इसके दो फंक्शन है, इंड्यूसर की तरह काम कर रहा है, दो फंक्शन, एक स्विच ऑन या ऑफ इसकी प्रेजेंस में होगा। दूसरी बात यह है लैक ऑपरॉन स्विच ऑन और ऑफ इसकी प्रेजेंस में होगा। दूसरा ये, ये सबस्ट्रेट है किसका? बीटा गैलेक्टोसाइडेज के सबस्ट्रेट की तरह वर्क कर रहा है, राइट। ठीक है बेटा, तो अब इसको आप पहले नोट करो, फिर मैं इसकी नेक्स्ट स्लाइड बताती हूँ आपको। हाँ देखो, सामान्यतः लैक्टोज नहीं है, सामान्यतः सेल में लैक्टोज अगर नहीं प्रेजेंट है तो क्या होगा? तो क्या होगा अगर लैक्टोज नहीं प्रेजेंट है तो जो आई जीन है वो रिप्रेसर प्रोटीन के साथ जुड़ जाएगा और क्या होगा, ऑपरेटर रीजन में रोक देगा। किसको? आरएनए पॉलीमरेज को। किस लिए? कि ऑपरेटर ट्रांसक्रिप्शन को रोका जा सके। समझ रहे हो ना? समझ गए कि उसकी जो पूरे मेटाबॉलिज्म है या उस पूरे जीन को ना कंट्रोल कर लिया जाएगा कि नहीं तुम अपने आप को एक्सप्रेस नहीं करोगे क्योंकि अभी लैक्टोज नहीं है। ठीक, तो क्या करेगा, आई जीन रिप्रेसर प्रोटीन से जुड़ जाएगा और ऑपरेटर रीजन में रोक देगा। किसको? आरएनए पॉलीमरेज को। किसके लिए? ऑपरॉन ट्रांसक्रिप्शन के लिए। मतलब ट्रांसक्रिप्शन रोक के रहेगा वो, कहेगा नहीं नहीं नहीं, I will not allow you to transcribe. ठीक है, अच्छा, लेकिन जब लैक्टोज है, जब लैक्टोज आ गया, यस एंट्री कर ली इसने यहाँ पे, तो लैक्टोज क्या करेगा? इंड्यूस करेगा, चालू करता है। क्या चालू करता है? चालू करता है आरएनए पॉलीमरेज को। आरएनए पॉलीमरेज को इंस्ट्रक्शन देगा कि अब प्रमोटर से मिलके ऑपरेन चालू, ऑपरेन को चालू करो, है ना। प्रमोटर से मिल मिलकर ऑपरेन को चालू करो। इट मीन्स कि वो उस जीन का एक्सप्रेशन स्टार्ट करो जो कि हेल्प करेगी किसमें, लैक्टोज के मेटाबॉलिज्म में, ठीक। तो इसको, अ, ये मिल जाता है प्रमोटर से और ऑपरन को चालू कर देता है। ये जो चीज़ है ये एग्जाम्पल है, जो लैक ऑपरॉन है ये एक एग्जाम्पल है किस तरीके का कि कैसे एंजाइम सिंथेसिस सबस्ट्रेट के होने से प्रभावित होती है। कि मतलब कि एंजाइम की सिंथेसिस तभी कर रहा है ऑर्गेनिज्म जबकि उसके पास सबस्ट्रेट है। सबस्ट्रेट मतलब लैक्टोज, मतलब कि लैक्टोज को हजम करने का एंजाइम, डाइजेस्ट करने का एंजाइम तभी बने जब सेल में लैक्टोज आए। तो इस, ये इतना प्रिसाइज मैकेनिज्म इसीलिए है ताकि सेल की एनर्जी ना वेस्ट हो कि बना बना के एंजाइम रखे और लैक्टोज तो वो कभी आया ही नहीं, है ना। तो इस चीज़ के लिए ये लैक ऑपरॉन एक बहुत अच्छा मेथड है जीन एक्सप्रेशन को कंट्रोल करने का कि कैसे जब तक सबस्ट्रेट ना हो तब तक एंजाइम ना बने। ओके बेटा, आप नोट करो इसे। चलो अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट। देखो बेटा, जब इतनी डीएनए पे स्टडी करी गई ना तो बहुत सारी बातें समझ में आई इंसानों को। उसमें से एक सबसे इंपॉर्टेंट थी, वो थी डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म। डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म का ये मतलब होता है कि जो हमारे पास में डीएनए है वो डीएनए कई रूपों में पाया जा सकता है, जिसे कहते हैं बहुरूपता। डीएनए का पॉलीमॉर्फिज्म या बहुरूप रूपता। अच्छा, ये इस, इस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल बहुत गजब हुआ है। इसके लिए जो है क्या नाम है, जेनेटिक मैपिंग, जेनेटिक मैपिंग में इसका इस्तेमाल हुआ है। और मानव, अ, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जिसको अभी हम लोग पढ़ेंगे, मानव जीनोम परियोजना में इसका इस्तेमाल हुआ है। साथ में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में भी इसका इस्तेमाल किया गया, ठीक है। तो डीएनए, अ, जो ये डीएनए में जो, अ, पॉलीमॉर्फिज्म आ जाता है, बहुरूपता आ जाती है, ये कैसे आ जाता है ये समझना है, ठीक है बेटा। तो जो डीएनए अनुक्रम, डीएनए सीक्वेंस में जो बहुरूपता या पॉलीमॉर्फिज्म आती है उसके कारण होती है विविधता, वेरिएशन। किसमें वेरिएशन कब आता है? अनुवांशिक स्तर पे वेरिएशन हो जाता है। अगर अनुवांशिक स्तर पे वेरिएशन आ गया है तो उसकी वजह से डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म हो सकता है। समझ रहे हैं ना? मतलब कि अगर अनुवांशिक स्तर पे विविधता आ गई तो वो चेंज डीएनए में ऐसे भी जा सकता है कि वो कई जन्मों, कई, अ, सॉरी, पीढ़ियों तक वो आगे जा रहा है, ठीक है बेटा। तो इस चीज को ऐसे समझ रहे हैं कि अगर म्यूटेशन, म्यूटेशन या उत्परिवर्तन के कारण जो अनुवांशिक स्तर पे कोई भी विविधता आ जाती है, तो अगर वो विविधता रह जाती है जनसंख्या में या लोगों में या प्राणियों में, तो वही कारण बनती है किसका, डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म या फिर अनु, डीएनए अनुक्रम बहुरूपता का। ठीक, तो डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म क्यों आता है? जब कभी-कभी म्यूटेशन होती है और वो म्यूटेशन एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक आगे जाती है और वो विविधता के फॉर्म में रहती है, तब आगे चल के वही डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म का नाम ले लेता है। या कहने का मतलब है कि एक ही जनसंख्या में डीएनए के सीक्वेंस थोड़े थोड़ी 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 अलग है आ, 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 इन लोगों के बीच में, आपस में लोगों के बीच में डीएनए की सीक्वेंसिंग थोड़ी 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 अलग है, तो वो इसकी वजह से है क्योंकि डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म है। ये कभी म्यूटेशन हुआ था, उस म्यूटेशन का इम्पैक्ट आज तक उनके डीएनए पर है। समझ में आया? तभी नोट करिएगा। ठीक है, तो अब ये होता कैसे, एक बार इसको और अच्छे से समझते हैं कि जब भी कोई न्यू एवोल्यूशन होते हैं, नया उत्परिवर्तन है ना, नया न्यू एवोल्यूशन जब होता है, sorry new mutation, new mutation, नया उत्परिवर्तन, न्यू म्यूटेशन जब होता है तो दो परिस्थितियां होती हैं। या तो वो दैहिक कोशिका में होगा, है ना, दैहिक कोशिका में होगा, बॉडी सेल्स में होगा। अगर बॉडी सेल्स में आने वाला तो वो एक ही जीन को प्रभावित, वो जिस जिसके शरीर में आया है सिर्फ उस पर ही उसका प्रभाव रहेगा। जैसे आपने देखा होगा किसी किसी की छह उंगलियां होती हैं, है ना, तो जिसकी छह उंगलियां हैं तो वो उसी तक ही रहती है, उसके बच्चों में थोड़ी देखा है कि उसके पूरे खानदान में सबकी छह छह उंगलियां हैं, ऐसा तो होता नहीं है, है ना। तो जो उत्परिवर्तन आया, जो म्यूटेशन आया, अगर वो दैहिक कोशिका में आया है, दैहिक कोशिका में आने की वजह से वो सिर्फ उसी प्राणी तक रहेगा, उसके बाद वो आगे वाली जनरेशन में या पीढ़ी दर पीढ़ी नहीं जाने वाला। अच्छा, लेकिन अगर वो गैमीट में हो रहा है, है ना, अगर वो गैमीट में हो रहा है, गैमीट सेल्स में अगर वो हो रहा है, तो तो दो दो कारण, दो चीजें हो सकती हैं। गैमीट सेल में होने की वजह से या तो उसमें बांध्यता आ जाएगी उस प्राणी में, जैसा कि हम लोगों ने टर्नर सिंड्रोम और क्लिनफेल्टर सिंड्रोम में पढ़ा था पिछले चैप्टर में। अब जिसमें बांधता आ गई तो वो तो पीढ़ियां बना नहीं पाएगा, है ना, तो उसकी तो एक तरीके से वहीं पे वो खत्म हो जाएगा। जो म्यूटेशन आया बांधता की वजह से वो वहीं पे रुक गया, हानिकारक था, आगे किसी को नहीं मिल रहा।
ये देखिए, लेकिन अगर बाध्यता नहीं आई और सफल लैंगिक प्रजनन किया उस प्राणी ने, मतलब उस आ, उस आ, प्राणी का, उस ऑर्गेनिज्म का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ, तो क्या होगा कि वो जो है जनसंख्या में तो वो और पूरे मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी वो बढ़ता चला जाएगा और बहुत सारे लोगों में जनसंख्या में वो चीज़ दिखने लगेगी, है ना बेटा? ठीक है, तो इसी को कहते हैं इनहेरिटेबल म्यूटेशन। और ये जो म्यूटेशन जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में चली गई है उसको हम कहते हैं इनहेरिटेबल म्यूटेशन। और या फिर जब इनहेरिटेबल म्यूटेशन अधिकता में देखने को मिले जनसंख्या में, तब उसी को क्या कह देते हैं, डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म, है ना। जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रही हूँ, जैसे मान लो कि हम लोगों के पास एक जीभ है, एक टंग है, है ना। कोई ऐसा चेंज आ जाए किसी इंसान के अंदर कि उसकी दो टंग है, ठीक, और वो इंसान के अंदर बाकी सब कुछ वो नॉर्मल हो, उसकी अच्छी से लाइफ चले, और वो जो वो जो अपनी जनरेशन छोड़े उनमें कईयों की दो दो टंग हो, ठीक, दो दो जीभ हो। तो अब एक समय ऐसा आएगा कि जनसंख्या में, मतलब जैसे कि मान लो भारत की जनसंख्या की बात करूं तो बहुत सारे ऐसे लोग हो जाएंगे जिनके पास डबल टंग होगी, वो उसी के पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ते बढ़ते बढ़ते, है ना। तो ये जो चीज़ है, अब ये कहना है, तो इस तरीके की जो म्यूटेशन जो इनहेरिट हो रही है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जा रही है, जब ये अधिकता में जनसंख्या में देख, एक दो लोगों में नहीं, जब काफी लोगों में ये देखने को मिलती है, तब ये कहलाती है डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म। और तब ये कहलाती है क्या, डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म, ठीक। तो डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म तब होता है जब किसी एक म्यूटेशन की कोई एक चेंज है वो अधिकता, मतलब कुछ अलग सा बहुत सारे लोगों में दिखने लगे, तो उसे कहेंगे क्या, डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म। इस कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल बहुत रिसर्च में किया गया, अभी देखते हैं, आप प्लीज इसे नोट करें, ठीक है। तो अब जो डीएनए बहुरूपता का इस्तेमाल कैसे हुआ है इसको आप देखो बेटा, ठीक है। तो अभी तक हमने देखा कि जो इनहेरिटेबल म्यूटेशंस थे वो उनकी पाए जाने की संभावना ज्यादा होती है कहाँ, नॉन कोडिंग डीएनए सीक्वेंसेस में, है ना। और क्यों? क्योंकि वो जो है प्रजनन पर प्रभाव कम होता है, ठीक। अब बेटा इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाने जा रही हूँ, वो ये है कि जो डीएनए है उसकी हमने बात करी थी कि उसमें जो है डीएनए के दो तरीके के सीक्वेंसेस होते हैं, कोडिंग और नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस, ठीक। जो कोडिंग सीक्वेंसेस होते हैं वो एमआरएनए बनाते हैं और वो ही प्रोटीन बनाते हैं और उनको कहते हैं एक्सॉन, ठीक, जो नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस होते हैं वो एमआरएनए नहीं बनाते और उन्हें कहते हैं इंट्रॉन। और इंट्रॉन जो है यही पॉलीमॉर्फिज्म का कारण है। क्यों? देखो बेटा, अगर कोई चीज दिख गई, कोई कैरेक्टर हमारे समाज में या हमारे आ, मतलब कि ये लिविंग ऑर्गेनिज्म में दिख गया, दिख जाने के बाद में उसका जनसंख्या में बने रहना मुश्किल है, लेकिन अगर कोई छुपा हुआ कैरेक्टर है तो बहुत लंबे समय तक जनसंख्या में बना रहता है। ठीक है, तो इसी तरीके से जो इंट्रॉन वाला पार्ट होता है ना डीएनए का, जो कोडिंग नहीं करता है, जो चुपचाप पड़ा हुआ है खाली उसके जो क्या नाम है जेनेटिक मटेरियल में, है ना, वहां पे पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलता है। मतलब कि ऐसे चेंजेस, ऐसे म्यूटेशन जो पीढ़ी दर पीढ़ी इकट्ठा होते गए हैं, वो इंट्रॉन में छुप के बैठे रहते हैं और इंट्रॉन में छुप के बैठे रहते हैं और उसी को कहते हैं वो ही आगे चल के पॉलीमॉर्फिज्म का जन्म देने वाले। देखो जरा, तो डी तो फिर जो है क्या है, ये जो होते हैं ये इंट्रॉन। अच्छा, इन जो नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस हैं इनको हम इंट्रॉन कह रहे हैं। इनमें जो चीज छुपी हुई है उसकी वो जल्दी से जो है क्या नाम है ना, उसका प्रजनन पे प्रभाव नहीं होगा क्योंकि वो कोड नहीं कर रहे, तो प्रजनन पे प्रभाव नहीं हो रहा है, प्रजनन पे प्रभाव नहीं हो रहा है तो वो चुपचाप बैठे हुए हैं। और जब वो इकट्ठा होते हैं पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी जब वो इकट्ठा होते हैं तब डीएनए बहुरूपता का रूप ले लेते हैं, है ना, कि डीएनए अंदर से डीएनए चेंज हो तो चुका है और इसी की वजह से होता है एवोल्यूशन। ये एक एवोल्यूशन का प्रमुख कारण बनता है। किसका? एवोल्यूशन का, विकास का प्रमुख कारण बनता है। साथ में और किसका कारण बनता है? नई स्पीसीज, नई प्रजातियों का उद्भवन होता है। ठीक, नई प्रजातियों का उद्भवन भी पॉलीमॉर्फिज्म की वजह से होता है। तो अच्छा, जो डीएनए बहुरूपता है उसमें चेंज किस लेवल पे हो सकता है कि मान लो एक न्यूक्लियोटाइड चेंज हो गया, या फिर बड़ी भारी मात्रा में भी परिवर्तन हो सकता है, छोटी मात्रा में भी हो सकता है और भारी मात्रा में भी परिवर्तन हो सकता है। ठीक है बेटा, तो डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म वो फीचर है, वो एक कैरेक्टर आ चुका है। जब जब कोई चेंज हमारे जेनेटिक मटेरियल में हुआ और वो पड़ा रहा और सालों सालों दर सालों तक उसने हमारे जेनेटिक मटेरियल को अंदर से चेंज कर दिया, तो हमने कहा कि डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म हो गया। इट मीन्स कि एक ही जनसंख्या में अलग अलग टाइप के डीएनए मौजूद हो गए, राइट? ओके, चलो अब आप इसको नोट करो प्लीज, पहले नोट करो। अब हम लोग पढ़ रहे हैं मानव जीनोम परियोजना। ये पूरी तरीके से डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म को यूज करके बनी हुई है कि कैसे अंतर है भाई एक जनसंख्या में लोगों के बीच में कैसे कैसे अंतर है कि पूरी आ, मतलब कि कैसे मानव के जीनोम में अंतर आ चुके हैं, कैसे अंतर आ चुके हैं, इनके बारे में पढ़ेंगे। मानव जीनोम परियोजना, इसका इसका उद्देश्य था मानव जीनोम में स्थित सभी क्षारों का अनुक्रम करना, जितने भी बेस पेयर्स हैं उनकी स्टडी करना, इसका उद्देश्य था। ठीक है, साथ में इसके अन्य उद्देश्य क्या थे कि भाई सभी जीनों का पता लगाना, फिर फिर डीएनए के बेस पेयर्स सारे पढ़ लेना, उसके बाद में क्या था, सामाजिक और नैतिक उत्थान करना, उसके साथ में क्या है, नई तकनीकें विकसित करना। ठीक, तो इसके ये चार तरीके के काम हो गए, चार इसके उद्देश्य हो गए। और इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या थी? प्रमुख विशेषताएं इसकी ये थी कि इसने ये देखा कि इतने तरीके के बेस पेयर हम लोगों में प्रस्तुत है, कितने, 3164.7 बेस पेयर स्टडी करें। बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है, प्लीज इसे ध्यान से देखिएगा कि कितने बेस पेयर मिले हम लोगों को, 3164, तीन हजार एक सौ चौसठ दशमलव सात बेस पेयर्स मिले। ठीक, उसके बाद में ये देखा कि हर जीन में 3000 बेस पेयर्स होते हैं, मतलब एक एक जीन में 3000 बेस पेयर्स मिले, राइट। उसके साथ में हमने ये देखा कि जो टोटल जीन है वो 30,000 है, मतलब कि जितनी मानव की जनसंख्या है उसमें सिर्फ 30,000 जीन्स हैं। सबसे इंटरेस्टिंग बात है, हम लोग सोच रहे थे कि बहुत ज्यादा जीन्स होते होंगे, लेकिन नहीं, लिमिटेड जीन्स हैं, 30,000 जीन्स है खाली। ठीक है, जब अच्छा पहले उम्मीद करी जा रही थी कि 80,000 से लेके 1,40,000 जीन्स होंगे, नहीं, लिमिटेड जीन्स है भाई, 30,000 जीन्स है, और इनके बारे में मैक्सिमम के बारे में स्टडी करी भी जा चुकी है। ठीक है बेटा, तो ये हो गया। उसके साथ में एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट निकल के आया, वो ये है कि 99.9% लोगों में मिलने वाले बेस पेयर समान है, है ना। मतलब कि मैक्सिमम लोगों के जो बेस पेयर्स हैं वो समान हैं। मतलब मनुष्यों में इतना इतना अधिक एवोल्यूशन हो चुका है कि अब जो मनुष्य हैं उनमें सेम समान बेस पेयर कितने, 99.99%, 99.9%, 99.9% है ना बेटा, याद रखिएगा, लोगों में मिलने वाले बेस पेयर्स समान है, राइट। अब एक चीज आपको देखनी है कि जब बेस पेयर्स तो ये समान है इतने, अब इनका क्या हो रहा है कि क्या इस इंफॉर्मेशन को हमने निकाला कैसे था। एक बात देखते हैं भाई, इंसान था, इंसान का सबका उन्होंने सेल में से क्रोमोसोम निकाले, क्रोमोसोम की स्टडी करी, और इसको बायो इन्फॉर्मेटिक्स की एक ब्रांच होती है, बायो इन्फॉर्मेटिक्स, जिसमें जो बायो की इंफॉर्मेशन है ना उस पर कंप्यूटर साइंस के फंडे लगा के बायो इन्फॉर्मेटिक्स की एक ब्रांच है, उसके थ्रू इसको हेल्प करा है, इसको स्टडी करा है। ठीक है बेटा, तो आप इसे पूरा नोट करिए, समझने की कोशिश करिए और ये देखिए कि कितना अच्छा इस्तेमाल किया जा रहा है जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिली है, और आगे जो भी इंफॉर्मेशन मिल रही है उसको हम कितना ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं।
अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जो कि लास्ट टॉपिक है आज का, वो ये है कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होती है। देखो बेटा, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का, अच्छा हम फिंगरप्रिंटिंग से एक फिंगरप्रिंटिंग का क्या मतलब होता है? फिंगरप्रिंटिंग का मतलब होता है कि हम अपने फिंगरप्रिंट से, हर एक इंसान का फिंगरप्रिंट अलग है, तो अगर दो इंसानों की पहचान करनी है तो उनके फिंगरप्रिंट अलग-अलग मिलेंगे हमें, यही होता है ना इसका मतलब फिंगरप्रिंटिंग। मतलब कि कह रहे कि फिंगरप्रिंट से तुम्हारे उस पर फिंगरप्रिंट मिले हैं, इट मीन्स कि तुम ही हो, तुम्हारे फिंगरप्रिंट है तो तुम्हारे ही हैं। मतलब कि ये एक यूनिक एक तरीके से आइडेंटिफिकेशन होता है किसी पर्सन का कि, अ, किसी जो फिंगरप्रिंट है वो हमारे यूनिक है, मतलब मेरा फिंगरप्रिंट मेरा ही होगा, आपका आपका ही होगा, है ना। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप क्लेम कर दो कि नहीं नहीं वो मेरा वाला है <laughs> एक fingerprint, right. Anyways, so डीएनए fingerprinting का मतलब है कि इसी तरीके से अगर हम किसी, किसी भी, अ, इंसान के पूरे डीएनए को स्टडी करें, पूरी स्टडी डीएनए को कंपेयर करें दो लोगों के, तो भी उनके बीच का अंतर पता चल जाएगा। जैसे फि-, दोनों के, दो इंसानों की फिंगरप्रिंट अलग-अलग होती है, ऐसे दो का डीएनए भी अलग-अलग होता है, ठीक। अब इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, हम लोगों ने बहुत सारे टीवी सीरियल्स में देखे हैं कि लाइक वहाँ पे, अ, <laughs> कहते नहीं कि वो वारदात की जगह पे आपके बाल मिले हैं या रक्त मिला है या कोई ऐसी चीज़ मिली है जो कि किसी की बॉडी सेल्स से, जिसमें किसी की सेल, अगर एक भी सेल मिल गई ना किसी की जीव की, तो उससे पूरे डीएनए की पूरी जानकारी मिल जाती है और पूरे जीव को पहचान लिया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए इसका इस्तेमाल कब करेंगे, कब करेंगे जब एक तरीके से हमें हाँ, इसको, अ, पहले इसको समझते हैं बेटा, एक चीज़, अ, पहले इसके सारे पॉइंट्स आप समझ लो। ये क्या है, इसका प्रारंभिक विकास किसने करा था, एलेक जेफरीज ने करा था। इन साइंटिस्ट का इसमें योगदान है। दो व्यक्तियों के डीएनए अनुक्रमों के बीच तुलना करने को डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की कहते हैं। ये एक बहुत फास्ट मेथड है जिससे दो लोगों के डीएनए को आपस में कंपेयर करके ये पता लगा सकता है कि कौन सा डीएनए किसका है, राइट। अच्छा, जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा कि 99.9, अ, जो है, जो डीएनए बेस पेयर्स है वो दो लोगों में कॉमन होते हैं, राइट। तो इसकी वजह से जो वहाँ पे रेपिटेटिव डीएनए है, रेपिटेटिव डीएनए के मध्य से उनकी भिन्नता का पता लगाया जाता है, ठीक है। देखो बेटा, 99.9% डीएनए, डीएनए बेस पेयर्स जो हैं वो दो मनुष्यों में या मनुष्यों में समान है, या ज़्यादातर मनुष्यों में समान है। तो कुछ जो असमान है वो होता है repetitive डीएनए सीक्वेंसिंग। Repetitive डीएनए का कुछ ऐसा पार्ट पड़ा होता है जहां पे असमानता होती है दो लोगों के बीच में, तो वहां की स्टडी कर, उस, उस डीएनए सीक्वेंस की स्टडी करके ये पता लगा, लगाया जा सकता है कि क्या अंतर है दो मनुष्यों के बीच में, या किसका था वो जो सेल हमें प्राप्त हुआ है, ठीक है।
अच्छा, इसका सिद्धांत क्या है? इसका सिद्धांत वही वो डीएनए, डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म के सिद्धांत पे ये, अ, डिपेंडेंट है। जो अभी हम लोग बहुरूपता का सिद्धांत पढ़ के आए हैं ना, उसका ये एप्लीकेशन है। पहले आप नोट करें, फिर मैं इसके एप्लीकेशंस बताती हूँ और इसके साथ ही ये चीज़ कंप्लीट हो जाएगी। हाँ, तो बेटा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग कहाँ होता है? पहले एक बात देख लो भाई, सैंपल किस किस चीज़ के चल जाते हैं। कोई भी सैंपल जो आपके बॉडी से निकला हुआ है या किसी के भी बॉडी से निकला हुआ है, चाहे वो बाल हो, रक्त हो, लार हो, सीमेन हो, सब सैंपल यूज हो सकते हैं, जिसमें एक सेल भी बस उनको चाहिए ना, बाकी तो वो फिंगरप्रिंटिंग कर ही लेंगे डीएनए। ठीक है बेटा, तो अब इसका कहाँ यूज होता है? पैतृत्व परीक्षण में। पैतृत्व परीक्षण का मतलब क्या है कि कभी-कभी पैटर्निटी को लेकर डिस्प्यूट होता है, लोग कहते हैं कि नहीं वो उनके पिता थे, या ऐसे जो डिस्प्यूट्स होते हैं जिसमें कि ये नहीं पता होता है कि बच्चे का माता, बच्चे का पिता कौन है, तब उसके केस में पैतृत्व परीक्षण में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का इस्तेमाल होता है। अच्छा, मानव जीनोम की पूरी स्टडी में इसका इस्तेमाल होता है, ठीक है, उसके साथ में ये इस्तेमाल होता है कानूनी प्रक्रियाओं में। बहुत बार हम लोगों ने देखा है कि हाँ, वो मैंने बताया ना कि जैसे कहते हैं ना कि, अ, जो क्राइम सीन था वहां से जो सेल, जो चीज़ें बरामद हुई उसमें आपके ये सेल्स आ गई हैं, आपकी बाल की सेल्स या स्किन की सेल्स, है ना। या जीव जंतु संरक्षण, एक तरीके से कि अगर मान लो कि कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि एक, अ, संरक्षित है और अगर उस पर किसी ने अटैक किया है और उसने सारे साक्ष्य मिटा भी दिए, लेकिन अगर उस ऑर्गेनिज्म की एक भी सेल कहीं मिल गई ना तो पता चल जाएगा कि उसके ऊपर अटैक हुआ है। या मान लो कि किसी के पास ऐसे हथियार मिले हैं जिसपे ऑर्गेनिज्म की सेल लगी है, तो इट मीन्स कि वो ही, अ, उसने उसके ऊपर, अ, मतलब संरक्षित जीव पे अटैक किया हुआ है। ठीक है बेटा, तो आप प्लीज़ इसे नोट करें। नोट हो गया ये सारा? ओके ओके, तो अब ये चैप्टर खत्म हुआ है। थैंक यू एवरीवन इतना पेशेंस के साथ पूरे चैप्टर को फिनिश करने के लिए, और thank you, thank you, thank you उन सभी बच्चों के लिए जो मुझे इतना ढेर सारा प्यार दे रहे हैं। और एक और भी बात है कि जो बच्चे प्रैक्टिस शीट सॉल्व कर रहे हैं और उन्हें दिक्कत आ रही है, हम उनकी दिक्कतों को पूरा सॉल्व करेंगे, पूरा सॉर्ट आउट करेंगे। तो इसलिए आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, बस मुझे बताते रहिए कि आपको प्रॉब्लम्स क्या-क्या आ रही हैं। ठीक है बेटा। और यहाँ अभी हमारे पास में तीन चैप्टर्स और बाकी हैं जो बॉटनी के हैं, हम लोग उन्हें कंप्लीट भी करेंगे और आपको क्वेश्चंस भी मिलेंगे उनके, लेकिन आपको क्या करना है, अपना रिवीजन अच्छे से करना है। ठीक है बेटा, okay, thank you, bye bye.